हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बेहतर होंगे और अपना तैयारी ज़ोर शोर से कर रहे होंगे। आप लोगों का एग्ज़ाम नज़दीक है तो तैयारी तो लाजमी बनता ही है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे science के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि सीधे सीधे आपके एग्जामिनेशन में आएंगे। इस वीडियो से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। ठीक है, मैंने पिछले साल भी क्वेश्चंस कराया था, हालांकि पिछले साल बहुत कम ही क्वेश्चन करा पाया था, लेकिन उसमें से भी मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आए थे। और आप लोगों को पता है कि पचास प्रतिशत objective questions पूछे जाते हैं, तो ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव जितने भी क्वेश्चंस होंगे सारा क्वेश्चंस हम लोग इस चैनल पर कवर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। लेकिन एक बात कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्किल में भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि सभी बच्चे इसका फ़ायदा उठा पाए और अपने एग्ज़ाम में मैक्सिमम मार्क्स ला पाए। हम लोग किस तरीके से पढ़ाई करने वाले हैं, देखिए ऑब्जेक्टिव बेस्ड हम लोग तैयारी करने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव बेस्ड मीन्स क्या कि आपके एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव का वेटेज ज़्यादा रहता है, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि जितने से जितने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव हो, एमसीक्यू हो, वो हम लोग कवर कर पाएँ। ठीक है, वन लाइनर फॉर्मेट में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न से। पहला प्रश्न कह रहा है कि लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है। यदि आप लोग तैयारी कर रहे होंगे तो क्वेश्चंस बैंक या फिर प्रीवियस क्वेश्चन देखा होगा तो बहुत बड़े क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और आप लोगों को पता होना चाहिए कि पी वाई क्यू क्वेश्चंस जो होता है वो एग्जामिनेशन में मैक्सिमम पूछे जाते हैं। तो सलाह तो यही रहेगी कि आप यदि सेल्फ स्टडी करते हैं तो पी वाई क्यू जरूर करें। ठीक है, इसका हम लोग आंसर देखते हैं कि लघु पथन के समय क्या होता है कि परिपथ में विद्युत धारा के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सबसे पहले यहाँ पर टर्म आता है लघु पथन। आखिर लघु पथन होता क्या है? तो देखिए होता क्या है कि हमारे घरों में जो वायरिंग की जाती है उसमें विद्युत में तार होता है और उदासीन तार होता है। कभी कभार क्या होता है कि तार के ऊपर जो कवर होता है रबर का, वह किसी कारणवश खराब हो जाता है, जिससे क्या होता है कि विद्युत में तार और उदासीन तार जो होता है वो एक दूसरे से जुड़ जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि उदासीन तार का तो प्रतिरोध ऑलरेडी कम होता ही है, जिससे क्या होता है उदासीन तार से विद्युत धारा का प्रवाह होने लगता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में विद्युत धारा का प्रवाह होने लगता है, जिसके कारण क्या होता है कि घर में जितने भी उपकरण लगे होते हैं वो सारा का सारा उपकरण क्या हो जाता है, जल जाता है। ठीक है, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लघु पथन। यानी कि हम इस तरीके से कह सकते हैं कि विद्युत में जो तार होता है वो और उदासीन तार एक दूसरे के संपर्क में आने के कारण क्या होता है, उससे विद्युत धारा का अचानक प्रवाह होने लगता है, यानी कि तेज़ी से होने लगता है, ज़्यादा होने लगता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लघु पथन कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन कहा गया है कि लघु पथन के समय परिपथ विद्युत धारा का मान क्या होता है। तो लाजमी सी बात है, जब दोनों तार एक दूसरे से कनेक्ट होंगे तो धारा का मान ज़्यादा बढ़ेगा, यानी कि विद्युत धारा का वैल्यू क्या हो जाएगा, विद्युत धारा का मान काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा।
ठीक है, विद्युत धारा का वैल्यू क्या हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं। देखिए प्रकाश के परावर्तन के अगर हम नियमों की बात करें तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। ठीक है, कौन कौन से नियम हैं, तो देखिए आपको यहाँ पर पिक दिख रहा होगा, यहाँ पर मैंने एक मिरर लिया है, ये क्या है, एक मिरर है। ठीक है, मिरर के ऊपर मान लीजिए कि मैंने इस तरीके से लाइट को इंसिडेंट कराया तो रिफ्लेक्ट होने के बाद ऐसे चला जाता है। ठीक है, हम जानते हैं कि मिरर का प्रकृति होता है, दर्पण का प्रकृति होता है कि दर्पण पर यदि हम कोई भी प्रकाश की किरण को आपतित कराते हैं तो वह क्या हो जाएगा, परावर्तित कर देगा। ठीक है, और रूल क्या कहता है कि इसमें जो आपतित किरण होती है ये और परावर्तित किरण होती है ये, और अगर इस आपतन बिंदु पर अगर हम ये अभिलंब डालें तो तीनों क्या होते हैं, एक ही तल में होता है। यानी फर्स्ट रूल क्या कहता है, फर्स्ट रूल तो ये कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों क्या होते हैं, एक ही तल में होते हैं। ठीक है, उसके बाद सेकंड क्या है कि ये जो इंसिडेंट एंगल बन रहा है, आपतित कोण बन रहा है, आपतन कोण बन रहा है, और ये जो रिफ्लेक्टेड एंगल बन रहा है यानी कि परावर्तन कोण बन रहा है, ये दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। यानी कि angle I is equal to क्या होता है, एंगल आर होता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम निकल कर के आ रहे हैं, दो नियम। एक तो आ रहा है कि angle I is equal to angle R, और दूसरा क्या आ रहा है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। सब्जेक्टिव टाइप में भी ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप इसको ज़रूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स, न्यूमेरिकल के लिए आप लोगों को चिंता नहीं करनी है, क्योंकि जब एग्जाम नज़दीक आएगा तो हम कोशिश करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि हम वीडियो लेकर के ही आएंगे आप लोगों के लिए न्यूमेरिकल बेस्ड स्पेशल क्वेश्चन का। ठीक है, जिसमें आपके एग्जामिनेशन में एक भी न्यूमेरिकल नहीं छूटेगा। चलिए फिलहाल हम लोग इसके क्वेश्चन कर लेते हैं। आपने ओम्स लॉ पढ़ा होगा, ओम्स लॉ के अनुसार आपने पढ़ा होगा V is equal to क्या होता है, I R होता है, पढ़ा होगा। ठीक है, यहाँ पर पूछा जा रहा है प्रतिरोध, यहाँ पर दिया क्या क्या गया है, हमारा वोल्ट दे दिया गया है, कितना, 220, एक मिनट, 200 वोल्ट कितना दे दिया गया है, 220 वोल्ट। ठीक है, करंट इलेक्ट्रिसिटी कितना दे दिया गया है, 2 एम्पियर। पूछ क्या रहा है हमसे, रेसिस्टेंस पूछ रहा है। ठीक है, फार्मूला तो आप ये जानते ही हैं, तो फार्मूला पर लगा दीजिए। वी है 220 वोल्ट, तो वी के स्थान पर रख दीजिए 220 इज इक्वल टू आई कितना है, 2 एम्पियर इंटू आर. जब इसको इससे डिवाइड कीजिएगा तो कितने टाइम्स जाएगा, 110 टाइम्स चला जाएगा। ठीक है, तो आर इज इक्वल टू कितना हो गया, 110 ओम हो गया आंसर। ठीक है, तो कितना धारा प्रवाहित होगा फिलामेंट से, 110 ओम का प्रतिरोध क्या होगा, प्रवाहित होगा।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चलो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक किलोवाट घंटा का मान कितना होता है। तो सबसे पहले आपको तो ये पता होना चाहिए एक किलोवाट घंटा आखिर है क्या। देखिए किलोवाट घंटा जो होता है यह व्यावसायिक ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक है, ठीक है। जब बड़े पैमाने पर हम लोग विद्युत ऊर्जा का यूज़ करते हैं किसी भी व्यवसाय के रूप में, ठीक है, तो वहाँ पर जो हम लोगों का मेजरमेंट किया जाता है करंट इलेक्ट्रिसिटी की शक्ति को, पावर को, तो कैसे किया जाता है, किलोवाट घंटा में किया जाता है, ठीक है। तो इसका वैल्यू पता करने के लिए हम लोग को ये पता होना चाहिए कि वाट आवर यानी एक वाट आवर का वैल्यू कितना होता है, ठीक है। तो कभी भी अगर एक वाट आवर का वैल्यू आपसे पूछे तो याद रखिएगा एक, एक वाट आवर का वैल्यू होता है छत्तीस सौ जूल। क्या होता है, छत्तीस सौ जूल, याद रहेगा। चलिए अब यहाँ पर एक किलो वाट आवर कह रहा है तो किलो का वैल्यू क्या होता है, हज़ार होता है। जब किलो अगर ऐड कर देगा इसमें तो आप भी किलो ऐड कर दीजिए। एक किलो वाट यदि पूछ रहा है तो कितना हो गया, छत्तीस सौ जूल, और किलो का वैल्यू होता है थाउजेंड, मल्टीप्लाई कर दीजिए थाउजेंड से। जब मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना होगा, छत्तीस और दो शून्य यहाँ और तीन शून्य यहाँ के, यानी कि छत्तीस पर पाँच शून्य, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच, यही होगा छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच। तो एक किलो वाट आवर का वैल्यू कितना होता है, छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको हम रफ करते हैं। क्या निकल कर आया था, एक किलो वाट आवर का वैल्यू आया था छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच जूल, ठीक है। अब एग्ज़ाम में एक चीज़ और कर दिया जाता है, क्या कर दिया जाता है कि जो छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच जूल है इसको कुछ इस टर्म में लिखा जाता है, छत्तीस गुने दस पर पाँच। अगर हम इसको दस से गुना कर दें और दस से भाग कर दें तो कोई दिक्कत होगा क्या, नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं दस दस कट के एक हो जाएगा, एक हो जाएगा मतलब एक से अगर किसी चीज़ को गुना करते हैं तो उसके वैल्यू में कोई चेंजिंग नहीं आती है, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, देखिए ये यहाँ पर दस पर पावर पाँच और दस पर पावर यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक है। हम जानते हैं कि अगर आधार बराबर होता है तो पावर क्या होता है, जुट जाता है। और यहाँ छत्तीस के नीचे यानी कि टोटल के नीचे यहाँ पर हमने हंड्रेड से सॉरी टेन से क्या क्या डिवाइड करा है तो ये कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा, three point six into ten to the power five plus ये वन कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो याद रखिएगा दोनों में से कोई भी आपसे पूछ सकता है। तो एक किलो वाट आवर का वैल्यू आप ये याद रखिए और ये याद रखिए, दोनों याद रखिए। हो सकता है आपसे ऐसे पूछ ले, ऑप्शन में दे दे कि छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच, तो उस समय भी कन्फ्यूज़न होगा, तो दोनों याद रखिएगा। एक किलो वाट आवर का वैल्यू कितना होता है, छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच, और एक किलो वाट आवर घंट यानी एक किलोवाट आवर का वैल्यू कितना हो जाएगा, या तो छत्तीस गुना दस पर पावर पाँच देगा या नहीं तो तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः देगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विभवांतर का ऐसे मात्रक क्या होता है। ठीक है, तो देखिए विभव का पूछे, ठीक है, किसका, या आपसे विभव का पूछ ले या फिर आपसे विभवांतर का पूछ ले, दोनों का ऐसा यूनिट क्या हो जाएगा, वोल्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वोल्ट। और वोल्ट को हम लोग किससे इंडिकेट करते हैं, वी से इंडिकेट करते हैं। ठीक, इसी में और भी क्वेश्चन का ऐसा ही मात्रक पूछा जाता है, जैसे करंट इलेक्ट्रिसिटी का पूछ लें। ठीक है, करंट इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत धारा का, तो याद रखिएगा विद्युत धारा का ऐसा मात्रक एम्पियर होता है। विभव का पूछ ले या विभवांतर का पूछ ले, क्या जाएगा, वोल्ट जाएगा आंसर। ठीक है, प्रतिरोध का पूछ ले, क्या जाएगा, ओम जाएगा आंसर। ठीक है, फिर पूछ ले व्यावसायिक ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, तो अभी जस्ट मैंने बताया क्या होता है, किलोवाट आवर होता है। तो इस तरीके के जितने भी ऐसा यूनिट होते हैं वो सारे ऐसा यूनिट आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है sodium carbonate, sodium bicarbonate, gypsum, plaster of Paris और विरंजक चूर्ण का और नमक का अनुसूत्र लिखें। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये तो कम से कम आपको याद कर ही लेनी है, केमिस्ट्री में केमिकल फार्मूला एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो मैंने यहाँ पर सिलेक्टेड रासायनिक पदार्थों का अनुसूत्र यहाँ पर लिखा है ताकि आप लोगों को आसानी हो, इससे बाहर आपके एग्जामिनेशन में नहीं पूछेगा। हम बात कर लेते हैं सोडियम कार्बोनेट का, तो सोडियम कार्बोनेट का क्या होता है, N A two C O three होता है। ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट का क्या होगा, बस इसमें क्या कर देना है, एन ए एच टू को हटा के एच ऐड कर देनी है, ठीक है, और सी ओ थ्री कर देनी है, N H C O three. Gypsum का पूछ रहा है तो जिप्सम का क्या होता है, कैल्शियम सल्फेट होता है, क्या हो जाएगा, C A S O four हो जाएगा। ओके, उसके बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है, तो देखिए जिप्सम को गर्म करने के बाद ही प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होता है, तो C S O four into two H two O होता है इसका वैल्यू, ठीक है, टू एच टू ओ। और जब इसको गर्म करेंगे तो इसमें क्या होगा, पानी गायब हो जाएगा, तो क्या निकल कर क्या आ जाएगा, C A S O four into half H two O, क्या हो जाएगा, हाफ एच टू ओ। ठीक है, याद रहेगा। चलिए उसके बाद आपसे पूछेगा विरंजक चूर्ण, तो याद रखिए विरंजक चूर्ण का होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, तो C A O C L two. ठीक है, यह हो गया विरंजक चूर्ण का। और नमक का तो आप लोगों को पता ही है, सोडियम क्लोराइड यानी कि एन ए सी एल। तो ये केमिकल फार्मूला मैंने यहाँ पर जितना भी रासायनिक नाम लिखा है इस सब का केमिकल फार्मूला आपको याद होना चाहिए। मैं यहाँ पर एक चार्ट बना देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि याद करने में आसान हो। देखिए बहुत सारे केमिकल फार्मूला दिया हुआ है तो उतना याद करना मुश्किल है, ठीक है, कम समय है तो कम समय में हम लोग हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करनी है। तो इस प्रश्न को आप लोग ज़रूर से ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि पिछले साल का यदि आप प्रश्न उठाते हैं तो सेकंड शिफ्ट में सीधे सीधे इससे क्वेश्चन पूछा गया था।
अगला प्रश्न है कि इसमें अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। देखिए रिप्रोडक्शन की बात करें तो रिप्रोडक्शन वह मेथड है जिसके द्वारा क्या किया जाता है, कोई भी जीव अपने जैसे संतति को उत्पन्न करता है। ठीक है, रिप्रोडक्शन की दो विधियाँ होती हैं। रिप्रोडक्शन के कितने टाइप्स हैं? दो टाइप्स हैं। ठीक है, एक तो हो जाता है आपका सेक्सुअल और एक हो जाता है असेक्सुअल। सेक्सुअल मतलब क्या हो जाएगा? लैंगिक प्रजनन, जिसमें दो जीव की भागीदारी आवश्यक होती है, यानी कि नर और मादा प्रजनन अंग इसमें भाग लेते हैं। ठीक है, और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, एक ही जीव खंडित होकर के नए जीव उत्पन्न करते हैं, यानी नए संतति को उत्पन्न करते हैं। तो अलैंगिक प्रजनन में एक टाइप होता है मुकुलन। ठीक है, कौन सा? मुकुलन, इंग्लिश में बडिंग बोलते हैं उसको, यानी शरीर से बड का विकास होता है, मुकुल का विकास होता है, और जब स्वतंत्र जीवन यापन करने लायक हो जाता है तो वह क्या करता है, जनक के शरीर को छोड़ करके स्वतंत्र जीवन यापन करता है। तो इसमें पूछा जा रहा है किस किसमें होता है। ठीक है, तो आप एक याद रखेंगे हाइड्रा और एक याद रखेंगे यीस्ट। आपको यहाँ पर पिक दिख रहा होगा, ये हो गया आपका हाइड्रा, ठीक है, और ये जो हो गया आपका क्या हो गया, यीस्ट हो गया। ठीक है, याद रखेंगे एक हाइड्रा और एक यीस्ट, इन दोनों में क्या होता है, मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है। आप देख रहे होंगे ये हाइड्रा का जो शरीर है यहाँ पर इससे मुकुल निकल रहा है। ठीक है, ये मुकुल है जो धीरे धीरे विकसित करेगा और जब यह स्वतंत्र जीवन यापन करने लायक हो जाएगा तो यह अपने जनक के शरीर को छोड़ देगा। ठीक है, यहाँ पर भी देखिए नंबर फर्स्ट में क्या है, एक यीस्ट का पिक है। ठीक है, जिससे क्या है, मुकुल निकल रहा है। यहाँ पर देखिएगा ये मुकुल निकला, फिर ये मुकुल धीरे धीरे क्या करेगा, विकसित होगा, और जब पूर्ण रूप में विकसित हो जाएगा तो फोर्थ स्टेज में तो जनक का शरीर है इसको छोड़ करके स्वतंत्र जीवन यापन करना चालू कर देगा। ठीक है, तो याद रखेंगे एक तो हो जाएगा आपका हाइड्रा जिसमें मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है। ठीक है, और एक हो जाएगा यीस्ट, ठीक है, जिसमें मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है। दोनों याद रखिएगा। अमीबा में किस प्रकार का प्रजनन होता है, अगर आपसे पूछ ले कि अमीबा में किस प्रकार का प्रजनन होता है तो याद रखिएगा अमीबा में द्विखंडन की विधि पाई जाती है, यानी कि अलैंगिक प्रजनन की द्विखंडन विधि पाई जाती है अमीबा में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि परागकोश में क्या पाया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि परागकोश है क्या। आपने यदि प्लांट रिप्रोडक्शन पढ़ा होगा तो प्लांट रिप्रोडक्शन में जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रक्रिया होती है, यानी लैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया होती है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि पौधे का जो मुख्य प्रजनन अंग है वह क्या है, फूल है, यानी कि पुष्प। ठीक है, फूल में दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है आपका जायांग, ठीक है, एक क्या होता है, जायांग होता है, और एक क्या होता है, पुमंग होता है। ठीक है, ये जो जायांग है यह फीमेल पार्ट होता है और ये जो पुमंग है यह मेल पार्ट होता है। ठीक है, जायांग को स्त्री केसर भी बोलते हैं और पुमंग को पुंकेसर भी बोलते हैं, याद रखिएगा। जायांग को तीन भाग में डिवाइड किया गया है, जायांग का तीन भाग होता है। ठीक है, एक तो होता है स्टिग्मा, ठीक है, स्टिग्मा जिसको हम लोग वर्तिकाग्र कहते हैं, एक होता है स्टाइल जिसको वर्तिका कहते हैं, और एक होता है ओवरी, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, अंडाशय बोलते हैं। यानी कि वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय, ये हो गए फीमेल के तीन पार्ट, यानी कि जयांग का तीन पार्ट। याद रखिएगा, पार्ट भी एग्जामिनेशन में कभी पूछ लेता है। अगर हम मेल पार्ट की बात करें तो मेल पार्ट हो गया आपका पुमंग। पुमंग को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक तो हो जाएगा आपका परागकोश, ठीक है, और दूसरा क्या हो जाएगा आपका तंतु। क्या हो जाएगा, तंतु। तो आपसे ये पूछ रहा है कि परागकोश में क्या होता है, तो देखिए ये आपका मेल पार्ट है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो पार्ट दिख रहा है ये होता है तंतु, और ये पार्ट जो आप देख रहे हैं ये होता है परागकोश, ठीक है। अगर इस वाले पार्ट को हम लोग जूम करके काटें तो इस तरीके का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। और आप देख रहे हैं कि ये क्या है, परागकोश है, और परागकोश में यहाँ पर आपको छोटे-छोटे दाने देखने को मिल रहे होंगे। ये जो है छोटा-छोटा दाना देखने को मिल रहा होगा। ये क्या होता है, तो परागकोश में जो छोटा-छोटा दाना पाया जाता है इसको कहा जाता है परागकण। क्या कहा जाता है, परागकण। और यही परागकण जो होता है मेल गैमेट कहलाता है। क्या कहलाता है, मेल गैमेट कहलाता है, यानी कि नर युग्मक कहलाता है, ठीक है। और फीमेल गैमेट किसे बोलेंगे, मेल गैमेट तो हो गया परागकण, और फीमेल गैमेट हो जाएगा ओवा, जिसको अंडाणु कहते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा क्वेश्चन में कहा गया परागकोश में क्या पाया जाता है, तो क्या जवाब हो जाएगा इसका आंसर, परागकण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, परागकण। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है गॉइटर या घेंघा या गलगंड रोग किसकी कमी से होता है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि गॉइटर, घेंघा या गलगंड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो इससे प्रभावित होने वाला अंग है गला। गले में एक ग्रंथि पाई जाती है जिसका नाम है थायराइड। क्या नाम है, थायराइड ग्रंथि, ठीक है। थायराइड ग्रंथि से स्रावित होने वाला एक हार्मोन है जिसका नाम है थायरोक्सिन। क्या नाम है, थायरोक्सिन। थायरोक्सिन हार्मोन का स्राव होता है किससे, थायराइड ग्रंथि से। अब अगर मान लीजिए कि कभी कभार क्या होता है कि थायराइड ग्रंथि थायरोक्सिन का स्राव नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? होता क्या है कि हमारे शरीर में यदि आयोडीन की मात्रा कम हो जाती है, ठीक है, किसकी मात्रा, आयोडीन की मात्रा कम हो जाती है, तो फिर थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होता है, क्योंकि आयोडीन जो है थायरोक्सिन के निर्माण के लिए अनिवार्य है। थायरोक्सिन स्राव तभी होगा जब हमारे शरीर में आयोडीन की मात्रा होगी। अब आयोडीन की मात्रा हमारे शरीर में नहीं है तो थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होगा, जिसके कारण क्या होता है कि पीयूष ग्रंथि जो होता है थायराइड ग्रंथि पर अतिरिक्त प्रेशर देता है थायराइड थायरोक्सिन के सेक्रेशन के लिए, जिसके कारण क्या होता है थायराइड ग्रंथि का आकार बड़ा हो जाता है। और चूँकि थायराइड ग्रंथि का आकार बड़ा हो जाता है तो गला जो होता है, गला का जो आगे वाला भाग होता है वह फूल जाता है, ठीक है, जिसमें सूजन आ जाता है, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्वाइटर या फिर घेघा रोग बोलते हैं।
ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या कहा गया कि गॉइटर या घेघा या गलगंड रोग किसकी कमी से होता है? तो बेसिकली ये जो हो रहा है आयोडीन की कमी से। किसकी कमी से? आयोडीन की कमी से, क्योंकि आयोडीन नहीं है हमारे शरीर में, आयोडीन नहीं है तो थायरॉक्सिन का निर्माण नहीं होगा, और थायरॉक्सिन का निर्माण नहीं होगा तो थायराइड ग्रंथि पर अतिरिक्त दबाव पड़ेगा, जिसके कारण थायराइड ग्रंथि का आकार बड़ा हो जाता है। और कौन सा रोग कहलाता है? घेघा रोग कहलाएगा या गॉइटर रोग कहलाएगा या फिर गलगंड कहलाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये जो थायराइड ग्रंथि होता है, ठीक है, वो हमारे गले में पाया जाता है और उसका स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का होता है। ठीक है, और इसके चारे कोने पर और एक ग्रंथि होती है जिसका नाम होता है क्या? पाराथायराइड। क्या नाम है उसका? पाराथायराइड ग्रंथि। ठीक है, पाराथायराइड बोलते हैं। पाराथायराइड ग्रंथि का काम क्या है कि यह शरीर में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है। किसकी मात्रा को नियंत्रित करेगा? कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करेगा। अगर शरीर में पाराथायराइड ग्रंथि की सक्रियता कम है, यानी इससे जो केमिकल का सिक्रेशन होता है वह नहीं हो रहा है, तो शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाएगी और हड्डियों में छिद्र होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, और हड्डियों में छिद्र होना क्या कहलाता है? ऑस्टियोपोरोसिस कहलाता है। क्या कहलाता है? ऑस्टियोपोरोसिस कहलाएगा। ऑस्टियोपोरोसिस रोग क्यों होता है? हड्डियों में छिद्र होने के कारण या हड्डियां कमज़ोर होने के कारण। हड्डियों में छिद्र क्यों होगा और हड्डियां कमज़ोर क्यों होगा? क्योंकि शरीर में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाएगी। कैल्शियम की मात्रा कम क्यों हुई? क्योंकि पाराथायराइड ग्रंथि काम करना बंद कर दिया। पाराथायराइड ग्रंथि काम करना बंद कर दिया तो कैल्शियम की मात्रा जो होता है उसका नियंत्रण नहीं हो पाएगा। हम कितना भी कैल्शियम युक्त खाद्य पदार्थ ग्रहण कर लें या फिर टैबलेट्स का यूज कर लें, कैल्शियम का लेवल मेंटेन होगा ही नहीं हमारे शरीर में, जिसके कारण अस्थियाँ कमज़ोर हो जाएगी, दांत कमज़ोर हो जाएंगे और उनमें क्षरण होना चालू हो जाएगा। आकाश का रंग नीला किस घटना का परिणाम है? तो देखिए, आकाश का रंग नीला कहे, ठीक है, या फिर आपसे ये भी पूछ लेगा कि डूबता हुआ सूर्य या फिर उगता हुआ सूर्य लाल क्यों दिखाई देता है, या फिर खतरे का निशान लाल क्यों होता है, तो इस सब का आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रकाश का प्रकीर्णन। देखिए होता क्या है प्रकाश के प्रकीर्णन में, जब आप लोगों ने पढ़ा होगा डिस्पर्सन ऑफ लाइट, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, तो आपने पढ़ा होगा कि यदि किसी प्रिज्म से अगर श्वेत प्रकाश को गुजारा जाता है तो वह सात रंगों में क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। ठीक है, सात रंगों में सबसे ऊपर होता है रेड। अगर इस, अगर एक पट्टी प्राप्त होती है इसको बोलते हैं स्पेक्ट्रम, तो सबसे ऊपर होता है रेड और सबसे नीचे क्या हो जाएगा, बैगनी। ठीक है, सबसे ऊपर रेड, सबसे नीचे बैगनी। तो इसको क्या बोलते हैं, विबजियोर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विबजियोर, मतलब violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। तो ये जो रेड है इसका तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होता है। क्या होगा, तरंग दैर्घ्य जो होता है इसका सबसे ज़्यादा और इसका क्या होता है, सबसे कम होता है। एक ट्रिक बता रहा हूँ, याद रखिएगा, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
चूँकि लाल रंग का तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होता है तो इसके पास शक्ति ज़्यादा है तो यह कम गिरेगा, यानी कम झुकेगा। तो लाल रंग का प्रकीर्णन बहुत कम होता है, जिससे कारण यह दूरी तक जाता है। इसीलिए खतरे का निशान भी लाल कलर का यूज किया जाता है ताकि यह दूर से ही प्रेक्षक को दिखाई दे, ठीक है। और सूर्य सूर्यास्त और सूर्योदय के समय भी रेड कलर का दिखाई देता है, क्योंकि वहाँ से यानी सूर्य से सिर्फ लाल कलर ही हमारी आंखों तक पहुँच पाता है, बाद में कि सारा कलर ऊपर ही क्या हो जाता है, प्रकीर्णित हो जाता है। याद रखिएगा लाल रंग का सिर्फ और सिर्फ तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होता है, बाद में कुछ भी पूछें तो कम होगा, जैसे अपवर्तनांक कह ले या फिर प्रकीर्णन कह ले, यह सारा का सारा क्या होता है, कम होता है। याद रखिएगा यह तरीका है याद रखने का कि लाल रंग का सिर्फ और सिर्फ तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होगा, बाद में कि कुछ भी कह ले तो आप क्या करेंगे, कम आंसर करेंगे, ठीक है। बैगनी का तरंग दैर्घ्य कम होता है, बाद में कि सब चीज़ ज़्यादा होता है, यानी कि तरंग दैर्घ्य कम हो गया, लेकिन अगर अपवर्तनांक पूछ ले तो ज़्यादा होता है, या फिर प्रकीर्णन पूछ ले तो भी क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि सारा पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाले धातु तथा अधातु का नाम लिखें। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सारे प्रश्न मैंने जो इंक्लूड किए हैं वो सारा इंपॉर्टेंट करंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए धातु की बात कर लें, जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होता है, तो धातु कौन हो जाएगा आपका, धातु हो जाएगा आपका पारा। क्या हो जाएगा, पारा, जिसका संकेत होता है एच जी, ठीक है। हाइड्राइड जायरम बोलते हैं, इसका लैटिन नाम है। अधातु क्या हो जाएगा, तो याद रखिएगा अधातु जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ब्रोमीन। क्या हो जाएगा, ब्रोमीन। संकेत क्या है इसका, तो संकेत है इसका बी आर. याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। अगर पूछ ले कि कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाली धातु कौन सी है, तो पारा टेक आउट करेंगे, और यदि अधातु पूछ ले तो क्या टेक आउट करेंगे, ब्रोमीन। उल्टा पुल्टा मत कीजिएगा, है ना। हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम के नियम का गणितीय मान क्या होता है। तो देखिए ओम चाचा ने एक नियम दिया था, है ना। क्या नियम दिया था कि यदि कोई भी चालक तार है, ठीक है, यदि कोई चालक तार है और इसको अगर हम बैटरी से कनेक्ट करते हैं, किससे, बैटरी से कनेक्ट करते हैं, ठीक है, और जब इससे हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित करेंगे तो करंट इलेक्ट्रिसिटी इधर की ओर जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो ये सिरा है और ये सिरा है, दोनों सिरों पर क्या होगा, विभवांतर उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा, विभवांतर उत्पन्न होगा। तो कहने का मतलब यह है कि ओम ने क्या कहा था कि अगर कोई भी विद्युत परिपथ है और ये अगर उसमें एक चालक तार है तो चालक तार के अगर फिजिकल स्टेट में कोई चेंजिंग ना किया जाए, भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन ना किया जाए, खास करके किसमें, ताप में, ठीक है, ताप में अगर कोई परिवर्तन ना किया जाए तो इससे प्रवाहित होने वाले विद्युत धारा, है ना, विद्युत धारा किसके समानुपाती होगा, दोनों चालक के सिरे पर उत्पन्न विभवांतर के, ठीक है। यानी कि चालक तार के भौतिक अवस्था खास करके ताप में कोई परिवर्तन ना किया जाए तो चालक के दोनों सिरों पर उत्पन्न विभवांतर विद्युत धारा के क्या होगा, समानुपाती होगा, ठीक है। यदि समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो एक कांस्टेंट वैल्यू आ जाता है आर आई, यानी कि वी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर आई। इससे तीन फार्मूला निकलता है, याद रखिएगा, ठीक है। क्या, V is equal to R I, यदि आर को इधर छोड़ देते हैं, आई इधर ले आते हैं तो V is equal to I is equal to R, एक ये निकल करके आ गया, ठीक है, ये रेसिस्टेंस का निकल करके आ गया। और यदि आई को ही छोड़ देते हैं तो V is equal to V upon R is equal to I, तो ये तीन फार्मूला निकलता है। तीनों का तीनों फार्मूला आप याद रखेंगे। तो क्वेश्चन कहा गया ओम के नियम का गणितीय मान क्या होता है, तो ओम के नियम का गणितीय मान क्या हो जाएगा, V is equal to I R, ठीक है, V is equal to क्या हो जाएगा, I R हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दीर्घ दृष्टि दोष का निवारण किस लेंस के द्वारा किया जाता है। तो देखिए दृष्टि दोष जो होते हैं हमारे आँख में बहुत सारे प्रकार के होते हैं, ठीक है। हमारा जो सिलेबस है उसमें तीन प्रकार का पढ़ना है, दीर्घ दृष्टि दोष, और एक हो जाएगा आपका निकट दृष्टि दोष, ठीक है, और एक हो जाएगा जड़ा दृष्टि दोष, ठीक है। तो दीर्घ दृष्टि दोष क्या होता है, तो देखिए दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन नज़दीक की वस्तु नहीं दिखाई देती है, उल्टा होता है। निकट दृष्टि दोष में क्या होगा, निकट की वस्तु अच्छे से दिखाई देगी, ठीक है, लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। ऐसा क्यों होता है, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा, हम इस पर एक वीडियो बना देंगे, ठीक है। और एक होता है ज़रा दृष्टि दोष। ज़रा दृष्टि दोष में क्या होता है कि ना तो दूर की दिखाई देती है और ना ही नज़दीकी वस्तु दिखाई देती है। तो कहा क्या है कि यदि किसी व्यक्ति में दीर्घ दृष्टि दोष हो जाए, ठीक है, तो उसके निवारण के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए दीर्घ यानी कि दूर दृष्टि दोष और एक हो गया निकट दृष्टि दोष, दोनों बता देते हैं। दूर में अगर आप दो वर्ड को पढ़ेंगे तो दो में ऊ आ रहा है, क्या आ रहा है, ऊ आ रहा है, दू में क्या आ रहा है, ऊ आ रहा है, तो ऊ से याद रखिएगा उत्तल लेंस। कौन सा लेंस, उत्तल लेंस। यानी कि दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है, उत्तल। और लेंस तो दो ही प्रकार के, उत्तल या अवतल। निकट दृष्टि दोष के लिए कौन सा, अवतल। कौन सा, अवतल। लेकिन जब जड़ा कह लेगा, ठीक है, जड़ा दृष्टि दोष कह लेगा, तब तो गड़बड़ हो गई ना बात, तब क्या होगा, तो क्या किया जाता है, दोनों लेंस को मिला करके एक लेंस तैयार किया जाता है जिसे बोलते हैं बाईफोकल या फिर द्विफोकसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, द्विफोकसी लेंस बोलते हैं या फिर इंग्लिश में बाईफोकल लेंस बोलते हैं। तो दूरदृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का, निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस का और जरा दृष्टि दोष के लिए द्विफोकसी लेंस का। एक और प्रश्न पूछा जाता है कि सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी होती है। तो जब न्यूनतम पूछ लेगा तो याद रखिएगा न्यूनतम कितना हो जाएगा, 25 सेंटीमीटर। याद रखिए, यानी कम से कम 25 सेंटीमीटर की दूर रखी वस्तु को देख सकते हैं। और अधिकतम कितना, तो मैक्सिमम कितना हो जाएगा, तो याद रखिएगा अनंत। आपका क्षमता आप जहाँ तक देख लो, आपकी मर्जी, आपका आँख है, ठीक है। आप अनंत जहाँ तक चाहो वहाँ तक देख सकते हो, लेकिन न्यूनतम दूरी जो है वह 25 सेंटीमीटर, यानी कि स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर और अधिकतम दूरी अनंत होती है। रक्तचाप की माप किस उपकरण के द्वारा की जाती है? तो देखिए रक्तचाप होता क्या है, देखिए हमारे शरीर में ब्लड के सर्कुलेशन के लिए बहुत सारी कोशिकाएं हैं।
ठीक है, कुछ कोशिकाएं मोटी, कुछ कोशिकाएं पतली और कुछ कोशिकाएं बहुत मोटी है। ठीक है, तो जो सबसे मोटी कोशिका होता है उसको बोलते हैं धमनी। क्या बोलते हैं? धमनी बोलते हैं। और धमनी खास करके शुद्ध रक्त का परिवहन कराता है। ठीक है, याद रखिएगा। और धमनी से जो पतला होता है वह होता है सीरा। कौन सा? सीरा। और सीरा से जो पतला होता है उसको बोलते हैं केशिका। ठीक है, और तीनों से क्या होता है? ब्लड का सर्कुलेशन होता है, यानी कि ब्लड का सर्कुलेशन होता है, सॉरी सर्कुलेशन नहीं, सर्कुलेशन होता है हमारे पूरे बॉडी में। ठीक है, तो जब ब्लड का सर्कुलेशन होता है इन सभी तीनों के द्वारा, तो कभी कभार क्या होता है कि ब्लड के द्वारा कभी कभार क्या वैसे रेगुलर होता है, लेकिन किसी परिस्थिति में ऐसी परिस्थिति आ जाती है जिसमें कुछ ज़्यादा होने लगता है। ठीक है, तो क्या होता है, ब्लड का जो होता है इन सभी पर प्रभाव पड़ता है, यानी दबाव पड़ता है। तो धमनी और इसकी जो शाखाएँ होती हैं उन सभी पर क्या होता है, दबाव पड़ता है। और इसी दबाव को हम लोग क्या बोलते हैं, रक्त दबाव, यानी कि ब्लड प्रेशर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्लड प्रेशर। इसी को शॉर्ट फॉर्म में बीपी बोलते हैं। ठीक है, तो ये बीपी को किस यंत्र से मापा जाता है? तो याद रखिएगा बीपी मापने के लिए प्रयोग किया जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर का। किसका? स्फिग्मो, ठीक है, मैनोमीटर, याद रहेगा, स्फिग्मोमैनोमीटर। थोड़ा सा लंबा नाम है लेकिन याद रखना पड़ेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर। अब अगर आपसे पूछ लें कि एक स्वस्थ व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर होता है वह कितना होता है, तो याद रखिएगा एक स्वस्थ व्यक्ति का ब्लड प्रेशर होता है एक सौ बीस बट्टा अस्सी एम एम एच जी। ठीक है, ये एक सौ बीस क्या है? तो याद रखिएगा एक सौ बीस जो है ये हो गया आपका सिस्टोलिक प्रेशर और अस्सी क्या हो गया, डायस्टोलिक प्रेशर। ठीक है, एम एम हो गया मिलीमीटर और एच जी हो गया पारे का दाब, यानी एक सौ बीस बट्टा अस्सी मिलीमीटर पर पारे का दाब। ठीक है, पूछेगा अगर 120 से अधिक हो गया या 80 से अधिक हो गया तो बोलेंगे बीपी हाई हो गया, यदि इससे कम हो गया तो क्या बोलेंगे, बीपी लो हो गया। तो दोनों इंपॉर्टेंट है। एक स्वस्थ व्यक्ति का बीपी कितना, एक सौ बीस बट्टा अस्सी एम एम एच जी, और बीपी को मापा किससे जाता है, तो स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा। आज का अंतिम प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, पंद्रह प्रश्न इस वीडियो में हम लोग करेंगे। आप लोगों का रिस्पॉन्स के हिसाब से फिर हम क्वेश्चन की क्वांटिटी को आगे बढ़ाएंगे। यदि आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा आता है तो अगले पार्ट में हम लोग क्वेश्चन के क्वान्टिटी को बढ़ा दिया करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को। किसको कहा जाता है? ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है अनुवांशिकी का पिता? क्योंकि जेनेटिक्स से संबंधित जो रूल है, यानी कि जेनेटिक्स के बारे में सबसे पहला जो प्रयोग किया था वो किन्होंने किया था? ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। और इन्होंने अपने प्रयोग के लिए किस प्रकार के पौधे का चयन किया था? तो याद रखिएगा बहुत बार पूछा जाता है, इन्होंने अपने अनुवांशिकता से संबंधित प्रयोग के लिए मटर के पौधे का चुनाव किया था। ठीक है, इन्होंने दो प्रयोग किया था, एक किया था एक संकर संकरण, ठीक है, एक संकर संकरण ठीक है, और एक क्या था? द्विगुण संकरण। एक क्या क्या था? द्विगुण संकरण। तो दोनों का रेशियो भी पूछा जाता है, एक संकर संकरण का एफ वन पीढ़ी का रेशियो, एफ टू पीढ़ी का रेशियो और द्विगुण संकरण का एफ वन और एफ टू पीढ़ी का जीनोटाइप और फिनोटाइप रेशियो पूछता है। ठीक है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, आप लोग यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, तो आप बताइएगा द्विगुण संकरण का जो फिनोटाइप रेशियो होता है वो क्या होता है। ठीक है, आप लोग हमें कमेंट करके विद्युत धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है।
फ्यूज बताइएगा इस वीडियो।
तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले तो हम बात कर लें कि विद्युत फ्यूज होता क्या है। देखिए, विद्युत फ्यूज जो होता है वह सीसा और टीन का बना हुआ क्या होता है, मिश्र धातु होता है। टीन का हो जाता है स्टैनम और प्लम्बम हो जाता है आपका सीसा का संकेत। ठीक है, तो एस एन और पी बी का बना हुआ एक मिश्र धातु होता है आपका विद्युत फ्यूज, जो कि इलेक्ट्रिक सर्किट में लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है? ताकि लघु पथन से सुरक्षा मिल पाए। लघु पथन क्या है, मैंने पहले वीडियो में अच्छे से डिस्कस कराया है, पहला प्रश्न वही था, आप उसे देख करके समझ सकते हैं। ठीक है, विद्युत फ्यूज जो होता है, अगर मान लीजिए किसी कारणवश इलेक्ट्रिक करंट का वैल्यू ज़्यादा बढ़ जाता है तो विद्युत फ्यूज जो होता है वह गल जाता है। ठीक है, क्यों गल जाता है? क्योंकि उसका प्रतिरोध अधिक होता है। यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है। विद्युत फ्यूज के अगर रेसिस्टेंस की बात करें तो विद्युत फ्यूज का प्रतिरोध अधिक होता है। ठीक है, और जब गलनांक पूछेगा तो याद रखिएगा विद्युत फ्यूज का गलनांक कम होता है। गलनांक क्या होता है? कम होता है। जैसे ही विद्युत धारा का वैल्यू बढ़ेगा तो क्या होगा, विद्युत फ्यूज गल जाएगा और गलने के कारण क्या होगा, परिपथ टूट जाएगा और परिपथ टूटने के बाद क्या होगा, आगे जो भी उपकरण लगे हुए हैं वह जलने से बच जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मेनली प्रश्न पूछा गया था विद्युत फ्यूज धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो याद रखिएगा विद्युत फ्यूज जो होता है विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। कौन सा प्रभाव? उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछे गए। तो देखिए, दाढ़ी बनाने में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किस दर्पण दर्पण का? अवतल दर्पण का। देखिए, अवतल दर्पण का करेक्टर क्या होता है कि किसी भी वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है। कैसा प्रतिबिंब बनाता है? बड़ा। और देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, जो भी दर्पण बड़ा प्रतिबिंब बनाए, ठीक है, वह कौन सा दर्पण? अवतल दर्पण कहलाता है। सिंपली एक इस तरीके से आप याद रखेंगे। तो देखिए, किसी भी छोटे वस्तु को बड़ा करके देखने के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, इसीलिए दाढ़ी बनाने के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का, क्योंकि यह बड़ा प्रतिबिंब बनाता है। इसी तरीके से अगर आप गाड़ी के हेडलाइटों की बात करें, हेडलाइट जो होता है उसमें भी कौन से दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का ही प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और ई एन टी यानी कि आँख, नाक और कान के जो डॉक्टर होते हैं वह भी किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो अवतल दर्पण का ही प्रयोग करते हैं। तो मैंने तीन यहाँ पर बताया, तीनों का तीनों याद रखिएगा। ठीक है, कौन कौन सा? तो एक तो हो गया दाढ़ी बनाने में, गाड़ी के हेडलाइट में यानी कि सर्च लाइट में, और आपका ईएनटी डॉक्टर के द्वारा अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्या कर रहा है, किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र क्या है? देखिए पिछले वीडियो में मैंने ओम्स लॉ के बारे में आप लोगों को डिस्कस कराया था। ओम्स लॉ में क्या है, V is equal to क्या होता है ओम्स लॉ के हिसाब से I R. V is equal to क्या होता है, I R. मैंने बताया था कि इससे आप तीन फार्मूला निकाल सकते हैं। इधर क्या कर सकते हैं आप, अगर मान लीजिए कि आई को आप बराबर के अपोजिट साइड लाते हैं तो ये वी के अपॉन में आ जाएगा, वी अपॉन आई आ जाएगा इज इक्वल टू आर, और आर का मतलब क्या होता है, प्रतिरोध होता है, रेसिस्टेंस होता है। तो किसी भी प्रतिरोध का जो व्यंजक होता है वह क्या हो जाता है, वी अपॉन आई हो जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वी अपॉन आई, यानी कि R is equal to V upon I. अगर यहीं पर आपसे पूछ लेता है कि विभवांतर या विभव, तो आपका क्या हो जाता, I R. और यदि इलेक्ट्रिक सर्किट, इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पूछ लेता तो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो जाता, आई को इधर ही रहने देते और आर को उधर ले जाते, तो आई इज इक्वल टू क्या हो जाता, वी अपॉन आर. ये तीनों फॉर्मूला याद रखिएगा, आपके एग्जामिनेशन में से न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? ठीक है, तो देखिए श्वसन जो है यह ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है। किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? तो याद रखिएगा श्वसन ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है, क्योंकि इसमें ऊष्मा का उत्सर्जन होता है। देखिए ऊष्माक्षेपी और ऊष्मा शोषी आपके सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। ऊष्माक्षेपी का मतलब होता है वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा का उत्सर्जन होता हो, ठीक है, और उसमें सोख हो गया सोख लेने वाला। देखिए इस तरीके से याद रख सकते हैं, शोषी मतलब सोखना, ठीक है। तो जो सोख ले यानी कि जो ऊष्मा का उत्सर्जन ना करे वह ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, और जो ऊष्मा का उत्सर्जन करे वह क्या कहलाएगा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो श्वसन भी किस प्रकार की अभिक्रिया का उदाहरण है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है। नेक्स्ट है, विद्युत का सर्वोत्तम चालक कौन है? तो देखिए जिस भी पदार्थ का रेसिस्टिविटी कम होगा, ठीक है, वह क्या करेगा, करंट इलेक्ट्रिसिटी को मैक्सिमम क्या करेगा, प्रवाहित होने देगा अपने से होकर के, ठीक है। तो अगर पूछ रहा है विद्युत का सर्वोत्तम चालक कौन है, तो याद रखिएगा चांदी। क्या है, चांदी, जिसका संकेत होता है एजी यानी कि अर्जेंटम, ठीक है, लैटिन नाम होता है अर्जेंटम। दूसरे स्थान पर आता है कॉपर, ठीक है, जिसका लैटिन नाम होता है क्यूप्रम यानी कि तांबा। तो ये दो कम से कम याद रखिएगा क्योंकि एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है, या तो आपसे पूछ लेगा सर्वोत्तम, सर्वोत्तम पूछता है तो आप चांदी टिक आउट करेंगे, संकेत देख लीजिएगा एजी रहेगा। और यदि दूसरा स्थान पर पूछता है कि दूसरा सब सर्वोत्तम चालक कौन है, तो याद रखिएगा कॉपर होता है यानी कि तांबा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभों को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो देखिए उदग्र का मतलब क्या होता है, सीधा खड़ा, ठीक है, और एक आता है क्षैतिज, क्षैतिज का मतलब लेटा हुआ। तो देखिए क्षैतिज अगर पूछ ले तो क्षैतिज स्तंभों को क्या कहा जाता है, आवर्त कहा जाता है। क्या कहा जाता है, आवर्त कहा जाता है, ठीक है। और जो सीधा खड़ा होता है उसे क्या कहते हैं हम, उसे हम कहते हैं वर्ग, ठीक है। तो प्रश्न में क्या पूछा गया है, प्रश्न में यह पूछा गया है कि आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभों को क्या कहा जाता है, तो उदग्र मतलब ये खड़ा वाला, ठीक है, जो भी खड़ा लाइन्स है उनको हम क्या कहेंगे, उदग्र कहेंगे। तो उदग्र स्तंभ को कहा जाता है वर्ग, ठीक है। इससे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि आवर्त सारणी जो है उसमें वर्गों की संख्या कितनी है? तो आप यहाँ से अगर काउंट करते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। टोटल वर्गों की संख्या कितनी है? अठारह है। ठीक है, और आवर्त की संख्या पूछती है तो देखिए आवर्तों को मैंने यहाँ पर काउंट करके रखा है, आवर्तों की संख्या कितनी होती है? सात होती है। देखिए Periodic table से रिलेटेड मैंने एक वीडियो ऑलरेडी पहले से ही बना के रखा हुआ है। ठीक है, उसमें मैंने objective question भी कराया है और थ्योरी भी कराया है। थ्योरी 18 मिनट का वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं। मैं इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है, उसमें मैंने Periodic table से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस कराए हैं। यदि आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो उसके लिए भी आप उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट है, पीतल किस किस पदार्थों का मिश्रण है? तो देखिए मिश्र धातु से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो मिश्र धातु से रिलेटेड जितने भी प्रश्न होते हैं उसको आप ज़रूर कंप्लीट कर लीजिएगा। यहाँ पर पूछा जा रहा है पीतल किस पदार्थ का मिश्र मिश्रण होता है। ठीक है, तो देखिए इसका एक ट्रिक है, याद रखिएगा, पिताजी। क्या ट्रिक है? पिताजी। पी फॉर पीतल, ता फॉर तांबा और ज फॉर यानी जी फॉर जस्ता। तो पीतल जो है वह किसका किसका मिश्र धातु है या मिश्रण है? तो याद रखिएगा तांबा का, ठीक है, और जस्ता का। हो सकता है जस्ता की जगह पर आपका जिंक रह जाए, ठीक है, तो दोनों याद रखिएगा, तांबा या जिंक। इसका संकेत क्या होता है? संकेत होता है इसका जेड एन और तांबा का क्या होता है? सी यू. तो आपका सी यू भी रह सकता है और जेड एन भी रह सकता है। तो पीतल किसका मिश्र धातु है या मिश्रण है? तो तांबा और जस्ता का। ट्रिक मैंने बता दिया, पिताजी से आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? हमारे शरीर में एक ग्रंथि पाई जाती है अग्न्याशय। ठीक है, अग्न्याशय। देखिए मैं जितने भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैक्ट बता रहा हूँ सारा एक्स्ट्रा फैक्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अग्न्याशय जो है हमारे शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। अग्नाशय की बात करें तो अग्नाशय के अंदर एक सेल पाया जाता है, ठीक है, एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसका नाम है लैंगरहैंस की द्वीपिका। क्या नाम है? लैंगरहैंस की द्वीपिका। ठीक है, लैंगरहैंस की द्वीपिका। इसका नाम लैंगरहैंस की द्वीपिका इसलिए पड़ा क्योंकि लैंगरहैंस नामक वैज्ञानिक ने इसको सबसे पहले देखा था। तो लैंगरहैंस की द्वीपिका एक स्ट्रक्चर पाया जाता है, दो प्रकार के सेल से बना होता है, एक तो अल्फा होता है और एक बीटा होता है, यानी कि एक अल्फा सेल और एक बीटा सेल से बना होता है। तो यह जो बीटा सेल है इससे स्रावित होता है इंसुलिन। क्या स्रावित होता है? इंसुलिन। ठीक है, और यही जो इंसुलिन है यह क्या करता है? शरीर में ग्लूकोज के लेवल को कम करता है। ठीक है, अगर मान लीजिए किसी कारणवश इंसुलिन का स्राव कम हो जाएगा तो क्या होगा? ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा। ठीक है, किसका? इंसुलिन का अगर स्राव कम हो जाएगा तो ग्लूकोज का लेवल ऑटोमेटिक है कि क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, जिसके कारण क्या हो जाएगा? चीनी रोग हो जाएगा।
और चीनी रोग को science के क्षेत्र में हम लोग क्या बोलते हैं? मधुमेह बोलते हैं। क्या? मधुमेह बोलते हैं। तो क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो याद रखिएगा मधुमेह रोग होता है। ठीक है, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग? मधुमेह रोग होता है। और पूछेगा मधुमेह की मधुमेह जो होता है इंसुलिन की कमी से होता है, तो इंसुलिन का स्राव कहाँ से होता है? तो याद रखिएगा अग्नाशय के लैंगरहैंस के द्वीपिकाओं के बीटा सेल से। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है विद्युत मोटर में ऊर्जा का रूपांतरण कैसे होता है? तो देखिए विद्युत मोटर, मोटर क्या करता है? इलेक्ट्रिक करंट लेता है। कौन सा करंट लेता है? इलेक्ट्रिक करंट लेगा तब चलेगा। और इलेक्ट्रिक करंट लेकर के चलने के बाद यह कौन सा एनर्जी देता है? मैकेनिकल, मैकेनिकल एनर्जी देता है। यानी कि यह विद्युत ऊर्जा से कौन से ऊर्जा को कन्वर्ट करता है? विद्युत ऊर्जा लेता है और चलने के बाद इससे यांत्रिक ऊर्जा देता है। कौन सा ऊर्जा देता है? यांत्रिक ऊर्जा। तो याद रखिएगा मोटर जो है यह विद्युत ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है? यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, इसी प्रकार से एक बैटरी के बारे में पूछ लिया जाता है, तो बैटरी में होता है केमिकल एनर्जी। ठीक है, और केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट करता है? ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कनेक्ट कर, कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो ये सब याद रखिएगा कौन सा पदार्थ किस प्रकार की एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करता है, इसको आप याद रखेंगे। ठीक है, और इसको आप दैनिक जीवन से लेकर के चलेंगे तो आप इजीली याद रख पाएंगे। अगला है प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? ठीक है, रेसिस्टेंस, प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? तो याद रखिएगा प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक होता है ओम। ठीक है, क्या होता है? ओम होता है। और इसको इंडिकेट किया जाता है ओमेगा से। किससे इंडिकेट किया जाता है? ओमेगा से। ठीक है, और ओमेगा का साइन कैसा होता है? कुछ इस तरीके का होता है, याद रहेगा। तो प्रतिरोध का ऐसा मात्रा क्या होता है? ओम होता है। या तो आपके ऑप्शन में ये रह सकता है या तो आपको ऑप्शन में ये रह सकता है। ठीक है, ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन अगर आप पूछा गया तो ओम या तो ऐसे लिखा हुआ देखने को मिलेगा या तो आपको संकेत दिखा हुआ मिलेगा। तो प्रतिरोध का ऐसा मात्रा क्या हो जाता है? ओम हो जाता है। इसी तरीके से प्रतिरोध का पूछ लिया, इसी तरीके से विद्युत धारा का पूछ लेगा तो विद्युत धारा का एम्पियर याद रखिएगा। ठीक है, आवेश का कूलम्ब होता है, विभव का क्या होता है? वोल्ट होता है, विभवांतर का भी वोल्ट होता है, व्यावसायिक ऊर्जा का क्या होता है? किलोवाट घंटा होता है। डायरेक्ट अगर ऊर्जा पूछ ले तो क्या हो जाएगा? जूल हो जाएगा। ऊष्मा पूछ ले जूल हो जाएगा, कार्य पूछ ले जूल हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। ऐसा ही मात्रक से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्काइन का सामान्य सूत्र क्या होता है? देखिए केमिस्ट्री का कार्बनिक कंपाउंड है, उस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया है और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए अल्काइन का सामान्य सूत्र क्या होता है, तो इससे पहले आपको याद रखना है एल्केन का। ठीक है, एल्केन, एल्कीन और अल्काइन। ठीक है, ये तीनों का फॉर्मूला आपसे पूछा जाता है। तो अल्केन का क्या होता है?
एल्केन का होता है C N H two N, ठीक है, प्लस टू, ठीक है। एल्कीन का क्या होता है, C N H two N, और अल्काइन का क्या हो जाएगा, C N H two N minus two, ठीक है, क्या हो जाएगा, C N H two N minus two. जहाँ पर सी तो कार्बन की संख्या दिखा रहा है और एच हाइड्रोजन दिखा, एन क्या दिखाता है, परमाणुओं की कुल संख्या को दिखाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा एल्केन का क्या हो जाएगा, C N H two N plus two, alkene का क्या हो जाएगा, C N H two N, और अल्काइन का क्या हो जाएगा, C N H two N minus two. इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इससे आपका फार्मूला निकाल सकते हैं मिथ से मिथेन का, इथेन का, मिथाइन, इथाइन, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि केमिस्ट्री का कार्बनिक कंपाउंड से हम लोग जो केमिकल फार्मूला बनाते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको यदि ये चैप्टर समझ में नहीं आता है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, हम इस पूरे चैप्टर को अच्छे से समझा देंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है चाकू की सहायता से किस धातु को काटा जाता है, ठीक है। ये रेलवे का फेवरेट क्वेश्चन है। रेलवे में पिछले साल जो एग्जामिनेशन हुआ था ग्रुप डी और एएलपी का, उसमें बहुत बार इससे क्वेश्चन पूछा गया था। तो याद रखिएगा चाकू से काटा जा सकता है किसको, सोडियम को, ठीक है, पोटेशियम को और लिथियम को। ये तीन याद रखिएगा, तीन ऐसे पदार्थ हैं जिसका, जिसको किससे, चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। मैंने खुद एएलपी का पेपर दिया था तो उसमें मेरे से क्वेश्चन पूछा गया था और उसमें था कि निम्न में से किसे चाकू को नहीं काटा जा सकता है, ठीक है। तो सोडियम है, लिथियम है, पोटेशियम है और एक ऑप्शन दिया हुआ था एल्यूमिनियम, ठीक है, लास्ट में। तो एल्यूमिनियम को नहीं काटा जा सकता, बाद में कि ये तीनों को चाकू से काटा जा सकता है। नेक्स्ट है पौधे में जल तथा खनिज का परिवहन किसके द्वारा होता है। देखिए तो पौधे में संवहन के लिए दो प्रकार के टिश्यू पाए जाते हैं, एक तो आपका होता है जाइलम, ठीक है, और एक आपका होता है फ्लोएम, ठीक है। दो प्रकार के टिश्यू होते हैं। जाइलम जो होता है वह आपका लिक्विड जितने भी चीज़ होते हैं, लिक्विड सब्सटेंस जो होते हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन कराता है। फ्लोएम जो होता है वह सॉलिड चीज़ों का क्या कराता है, ट्रांसपोर्टेशन कराता है। तो जितने भी घुलित और खनिज लवण होते हैं उसका परिवहन कौन कराएगा, जाइलम कराएगा। और फूड पदार्थों का यानी कि फूड पार्टिकल्स जो होते हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन किसके द्वारा होगा, फ्लोएम के द्वारा होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में कहा गया कि पौधे में जल तथा खनिज का परिवहन कौन कराता है, तो जल तथा खनिज का परिवहन किसके द्वारा होगा, जाइलम के द्वारा होगा। जाइलम इसका करेक्ट आंसर होगा। फ्लोएम भी याद रखिएगा। देखिए याद रखने का ट्रिक मैं बता रहा हूँ, एक तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, जौ से जाइलम, जौ से जल, ठीक है, लिक्विड फॉर्मेट, और एक फ से फ्लोएम, फ से फल। फल सॉलिड होता है, खाने के लिए यूज होता है, तो खाना का परिवहन कौन कराएगा, फ्लोएम के द्वारा, और जल का परिवहन जाइलम के द्वारा। अगला प्रश्न है नर तथा मादा जनन हार्मोन के नाम एवं कार्य लिखें। तो देखिए नर और मादा जनन हार्मोनों के नाम एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मैं बात कर लेता हूँ मेल का और फीमेल का, ठीक है। तो मेल और फीमेल का क्या होता है, तो देखिए एक होता है आपका टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन।
टेस्टोस्टेरोन, एक ये हार्मोन होता है, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन, और एक होता है एस्ट्रोजन, ठीक है, एस्ट्रोजन। तो टेस्टोस्टेरोन जो है यह मेल में पाया जाता है और एस्ट्रोजन किसमें पाया जाता है आपका? फीमेल में पाया जाता है। एक चीज़ बताइए, क्या मेल में एस्ट्रोजन हार्मोन पाया जाता है? है तो देखिए मेल में भी एस्ट्रोजन हार्मोन पाया जाता है, लेकिन इसकी मात्रा बहुत कम होती है, इसीलिए ये फीमेल का स्ट्रक्चर मेल में नहीं दिखाता है, ठीक है। और मेल में एस्ट्रोजन हार्मोन भी पाया जाता है लेकिन मात्रा कम होती है, यानी कि कहने का मतलब है कि एक फीमेल में एस्ट्रोजन और और टेस्टोस्टेरोन दोनों होंगे और एक मेल में भी एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन दोनों होंगे, लेकिन मेल में टेस्टोस्टेरोन की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसके वजह से टेस्टोस्टेरोन अपना प्रभाव दिखाता है, यानी कि पुरुष लैंगिक लक्षण का क्या करता है, नियंत्रण करता है। और फीमेल में एस्ट्रोजन हार्मोन की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए क्या करता है, मादा लैंगिक लक्षण का नियंत्रण करता है, ठीक है। तो याद रहेगा नर का कौन सा हो जाएगा, टेस्टोस्टेरोन, और मादा का क्या हो जाएगा, एस्ट्रोजन। अगला है समतल दर्पण द्वारा कैसा प्रतिबिंब बनता है। तो देखिए समतल दर्पण द्वारा हमेशा काल्पनिक प्रतिबिंब बनेगा। कैसा बनेगा? काल्पनिक प्रतिबिंब बनेगा। आपने जो घर में आ, घर में जो यूज करते हैं हम लोग दर्पण, ठीक है, वह एक समतल दर्पण का ही उदाहरण है। तो समतल दर्पण का उदाहरण हम उसमें जो चेहरा देखते हैं, क्या उस चेहरे को पर्दे पर उतार सकते हैं? कभी नहीं उतार सकते हैं। तो याद रखिए काल्पनिक प्रतिबिंब जो भी होता है उसे हम पर्दे पर भी नहीं उतार सकते हैं, ठीक है, वास्तविक प्रतिबिंब को उतारा जा सकता है। तो समतल दर्पण द्वारा कैसा प्रतिबिंब बनता है? काल्पनिक प्रतिबिंब। मैंने फिजिक्स में फर्स्ट चैप्टर, सेकंड चैप्टर और थर्ड चैप्टर अच्छे से करा रखा है, आप उसको देखिएगा तो एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा उन तीनों चैप्टर से।
थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है,
मैंने अच्छे से हीरा किस तत्व का अपरूप है? तो देखिए हीरा जो है यह कार्बन का अपरूप है। कार्बन के तीन अपरूप होते हैं, एक तो आपका आएगा हीरा, ठीक है, एक आएगा आपका ग्रेफाइट, ओके याद रखेंगे, और एक आएगा आपका फुलेरीन, ठीक है। ये तीन कार्बन के अपरूप हैं, याद रखिएगा, जिसमें से ग्रेफाइट ऐसा है जो करंट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कराएगा, और हीरा जो है सबसे कठोर पदार्थ है, दुनिया में पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? हीरा है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हीरा किस तत्व का अपरूप है? कार्बन का, तो सी आंसर हो जाएगा इसका। आवर्त सारणी के प्रथम, द्वितीय, चौदहवें, सत्रहवें और अठारहवें वर्ग के तत्व को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? देखिए प्रथम वर्ग के तत्व को कहा जाता है क्षारीय धातु। क्या कहा जाता है? क्षारीय धातु कहा जाता है। अब जब द्वितीय दूसरे वर्ग का तत्व बोलेगा तो देखिए क्षारीय मृदा धातु हो जाएगा। दूसरा क्या हो जाएगा? क्षारीय मृदा धातु। फर्स्ट में याद रखिएगा सिर्फ क्षारीय धातु, दूसरा क्या हो जाएगा? क्षारीय मृदा धातु। ओके, चौदहवें की बात करें तो चौदहवें को बोला जाता है सिक्का धातु, याद रखिएगा, ठीक है। सत्रहवें को क्या क्या कहा जाता है? हैलोजन वर्ग कहा जाता है।
ठीक है, और अठारहवें वर्ग को क्या कहा जाता है? शून्य वर्ग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शून्य वर्ग कहा जाता है, या फिर निष्क्रिय वर्ग, नोबेल वर्ग भी इसको कहा जाता है। तो इसमें इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। क्षारीय मृदा धातु, यह हो गया दूसरा का, नोबेल वर्ग यह हो गया किसका? अठारहवां का, हेलोजन वर्ग यह हो गया सत्रहवां का, और प्रथम का क्या हो जाएगा? प्रथम का हो जाएगा क्षारीय धातु। अगला प्रश्न है, हरे पौधे में किस घटक के अभाव में प्रकाश संश्लेषण संभव नहीं है? तो देखिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए चार कच्चे सामग्री की आवश्यकता होती है, जिसमें से है एक सूर्य का प्रकाश, दूसरा है क्लोरोफिल, तीसरा है कार्बन डाइऑक्साइड और चौथा होता है जल। ठीक है, इन चार का होना चाहिए ताकि पौधे में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हो सके। इनमें से अगर कोई एक भी पौधे को नहीं मिला तो फिर प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं होगी और पौधे अपना ग्लूकोज संश्लेषण नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से सभी। नेक्स्ट है, दो तंत्रिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहा जाता है? तो देखिए, तंत्रिका कोशिका हमारे शरीर की ऐसी कोशिका है जो कभी विभाजित नहीं होती, और हमारा मस्तिष्क और मेरुरज्जु जो होता है वह तंत्रिका कोशिका का ही बना होता है, यानी कि तंत्रिका तंत्र तंत्रिका कोशिका का बना होता है। तो जब दो तंत्रिका कोशिका को लिया जाता है, दो तंत्रिका कोशिका के बीच जो गैप बचता है, खाली स्थान बचता है, उसको बोलते हैं सिनेप्स या फिर सिनेप्टिक दरार। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मनुष्य के कोशिकाओं में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? ठीक है, तो देखिए मनुष्य की कोशिकाओं में गुणसूत्र की संख्या की बात करें तो कुल गुणसूत्र की संख्या होती है छियालीस। और एक चीज़ याद रखिए, गुणसूत्र जो होता है हमेशा जोड़ में पाए जाते हैं। ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन में जोड़ा का जिक्र नहीं किया गया है, अगर जोड़ा का जिक्र किया जाता तो आंसर होता तेईस, लेकिन यहाँ पर कुल गुणसूत्र की संख्या का बात किया गया है तो आंसर क्या हो जाएगा? छियालीस, यानी कि option number B, sorry C, option क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर होगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, अगर हम बात करें तो मेल का जो गुणसूत्रीय संगठन होता है वो होता है बाईस प्लस एक्स वाई, ये मेल का मनुष्य में। फीमेल की बात करेंगे तो बाईस प्लस एक्स एक्स। ठीक है, ये जो बाईस होता है ये मेल और फीमेल दोनों में समान होता है, जिन्हें हम ऑटोसोम कहते हैं, और इसके द्वारा शारीरिक संरचना तैयार होता है। तेईसवां जोड़ा जो है एक्स वाई और एक्स एक्स, ये क्या करता है? लिंग निर्धारण करता है, यानी कि आने वाला संतति मेल होगा या फीमेल होगा उसके निर्धारण के लिए किया जाता है। और किसी भी शिशु का जो लिंग निर्धारण होता है वह पिता पक्ष के द्वारा होता है, क्योंकि माता पक्ष में तो एक्स एक्स दोनों बराबर ही है, माता पक्ष में क्या है एक्स एक्स दोनों बराबर है, लेकिन पिता पक्ष से क्या होता है विषम युग्मक होता है एक्स और वाई। अगर एक्स मिलता है तो फीमेल जन्म लेगा और यदि वाई मिलता है तो फिर नेक्स्ट है, ओम के नियम में किसका मान अचर होता है? तो यदि आपने ओम्स लॉ पढ़ा होगा तो उसमें कहा गया है कि अगर किसी भी चालक के भौतिक अवस्था खास करके ताप में कोई परिवर्तन न किया जाए तो उससे प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उस चालक के दोनों सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के समानुपाती होता है। तो उसमें क्या कहा गया था, टेम्परेचर जो है अगर इसको हम नहीं चेंज करें तब वैसा होगा। इसका मतलब है कि टेम्परेचर का मान क्या होता है, अचल होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, विद्युत शक्ति का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? तो देखिए यहाँ पर याद रखिएगा विद्युत शक्ति का ऐसा ही मात्रक हो जाएगा वाट, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर किलो वाट घंटा किसका हो जाएगा, व्यावसायिक ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक। ठीक है, याद रखिएगा व्यावसायिक ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक क्या हो जाएगा, किलो वाट घंटा। एम्पियर हो जाएगा करंट इलेक्ट्रिसिटी का, ओम हो जाएगा किसका, रेसिस्टेंस का। तीनों याद रखिएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है, स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? देखिए, स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी की बात करें तो वो होता है 25 सेंटीमीटर, ठीक है। और यदि दीर्घतम दूरी की बात करेंगे तो अनंत, यानी कि हम लोग कम से कम 25 सेंटीमीटर रखी वस्तुओं को देख सकते हैं और अधिकतम अनंत रखी वस्तुओं को देख सकते हैं। तो यहाँ पर न्यूनतम दूरी की बात की गई थी, 25 सेंटीमीटर करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, बायोगैस या गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? ठीक है, तो याद रखिएगा बायोगैस और गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या हो जाएगा? मीथेन हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? मीथेन। फार्मूला होता है सी एच फोर। क्या हो जाएगा फार्मूला? सी एच फोर इसका फार्मूला होता है। और याद रखिएगा मीथेन को मार्स गैस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मार्स गैस या फिर कीचड़ गैस भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। अब अगर बात कर लें ब्यूटेन और प्रोपेन का, तो ये जो ब्यूटेन और प्रोपेन है ये आपका एलपीजी में देखने को मिलता है। किसमें? एलपीजी, जो हमारे घरों में प्रयोग किए जाती है रसोइयों के रूप में, रसोई बनाने के रूप में, तो उसमें ब्यूटेन और प्रोपेन गैस का यूज किया जाता है। तो याद रहेगा मीथेन का प्रयोग गोबर गैस में किया जाता है, बायोगैस में किया जाता है और एक साथ सीएनजी में भी किया जाता है। ठीक है, लेकिन हमारे घरों में जो खाना बनाने के लिए उपयोग किया जाता है गैस, उसमें कौन सा होता है? एलपीजी, यानी कि liquid petroleum, liquefied petroleum gas. और उसमें किस गैस की प्रधानता होती है? तो ब्यूटेन की और प्रोपेन की। नेक्स्ट है हीलियम कैसा तत्व है? तो देखिए यहाँ पर मैंने Periodic table का पिक लगा रखा है। तो हीलियम जो है वह एक प्रकार का निष्क्रिय गैस होता है। निष्क्रिय गैस क्योंकि यह जो है किसी भी अन्य एलिमेंट के साथ रिएक्ट नहीं करता है, क्योंकि इसके बाह्यतम कक्षा में कोई शेष इलेक्ट्रॉन नहीं बचते हैं। तो इसके अगर हम बात करें इसके बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो याद रखिएगा जितने भी निष्क्रिय गैस होते हैं, नोबेल गैस होते हैं, उन सभी के बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, सिवाय हीलियम के। हीलियम के बाह्यतम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्योंकि इसका एटॉमिक जो नंबर होता है वह दो होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा। तो सभी नोबेल गैस के बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, खास करके छोड़ करके किसको, हीलियम को अगर हम छोड़ दें तो हीलियम में दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, ये किसी से रिएक्ट नहीं करता, इसलिए निष्क्रिय गैस हो जाता है, नोबेल गैस गैस हो जाता है और शून्य गैस हो जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, आवर्त सारणी में कितने वर्ग तथा आवर्त हैं? तो देखिए मैंने पिछले वीडियो में भी इसको इसके बारे में डिस्कस कराया था। तो वर्ग की बात करें तो आवर्त सारणी में जो उदग्र लाइन होता है इसको वर्ग कहा जाता है, और इस उदग्र लाइन की संख्या कितनी होती है? अठारह। और जो क्षैतिज लाइन होती है इन्हें क्या कहा जाता है? आवर्त कहा जाता है, और इसकी संख्या कितनी है? सात है। ठीक है, तो आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी हो जाएगी? सात, और आवर्तों की संख्या कितनी हो जाएगी? अठारह। तो इसका आंसर हो जाएगा बी और सी दोनों हो जाएगा, यानी कि सात हो गया आपका आवर्त, ठीक है, सात क्या हो गया आवर्त, और अठारह हो जाएगा वर्ग। थोड़ा यहाँ पर ऑप्शन सेट करने में मिस्टेक हो गई है। नेक्स्ट है OH का क्रियाशील मूलक कौन सा है? तो देखिए OH का क्रियाशील मूलक क्या है? अल्कोहल है। क्या है? अल्कोहल हो जाएगा इसका आंसर। एल्डिहाइड का क्या होता है? एल्डिहाइड का होता है सी एच ओ। क्या होता है? C H O. कीटोन का क्या होता है? सी ओ। और कार्बोक्सिलिक का क्या होता है? सी डबल ओ एच। ठीक है, और ओ एच किसका हो जाएगा? एल्डिहाइड का, सॉरी अल्कोहल का। नेक्स्ट है, प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है? तो देखिए प्रकृति में अगर ऑक्सीजन के संतुलन की बात करें तो ऑक्सीजन का संतुलन बना रहता है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा। ठीक है, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है तो पौधे कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन क्या करते हैं? रेगुलर एक्सचेंज करते रहते हैं।
नेक्स्ट है, मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? तो देखिए, सभी जीवों के हृदय में कोष्ठों की संख्या अलग अलग होती है। मानव हृदय में कोष्ठ की संख्या कितनी होती है? चार होती है। और हृदय का काम क्या है? ब्लड पर प्रेशर डालना। ब्लड पर प्रेशर डाल करके सभी भागों में सेंड करना, सभी भागों तक पहुंचाना। वैसे तो दिल तो बदनामी है। हाइड्रा तथा यीस्ट में प्रजनन की कौन सी विधि पाई जाती है? तो देखिए, हाइड्रा और यीस्ट की बात करें तो इसमें प्रजनन की मुकुलन विधि पाई जाती है। कौन सी? मुकुलन विधि, यानी कि बडिंग। ठीक है, फर्स्ट वीडियो में मैंने इसके बारे में भी डिस्कस कराया था, आपको यदि डिटेल जानना है तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, दाढ़ी दाढ़ी बनाने में कौन से दर्पण का उपयोग होता है? तो दाढ़ी बनाने में जो दर्पण उपयोग किया जाता है वो होता है अवतल। ठीक है, क्योंकि यह किसी भी वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है और चूंकि हमें दाढ़ी बनाने के लिए चेहरा बड़ा करके देखना होता है ताकि एक भी दाढ़ी छूटे ना, तो इसीलिए हम लोग अवतल दर्पण का यूज करते हैं। और ई एन टी में भी हम लोग अवतल दर्पण का यूज करते हैं, गाड़ी के सर्च लाइट में भी हम लोग अवतल दर्पण का यूज करते हैं। और उत्तल दर्पण का प्रयोग कहाँ किया जाता है? गाड़ी के साइड मिरर के रूप में। अगला है, स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का झुकाव अधिक होता है? तो देखिए, झुकाव की जब भी बात आएगा तो याद रखिएगा जिसका शक्ति कम होगा उसका झुकाव सबसे अधिक होगा। स्पेक्ट्रम की बात करें तो इसमें जो जाता है श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है तो ये सात रंगों में क्या हो जाता है? विभाजित हो जाता है। सात रंगों में टूटने के बाद सबसे ऊपर रेड आता है और सबसे नीचे कौन सा आता है? बैंगनी आता है, यानी कि वायलेट आता है। ठीक है, तो बैंगनी का तरंग दैर्घ्य सबसे कम होता है जिसके कारण इसका झुकाव सबसे ज़्यादा होता है, और लाल का तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होता है इसलिए इसका झुकाव कम होता है। एक ट्रिक याद रखिएगा, लाल का सिर्फ तरंग दैर्घ्य अधिक होता है, बाद में कि कुछ भी पूछ ले तो इसका आंसर क्या करना है? कम करना है। ठीक है, यानी झुकाव कम होगा, अपवर्तनांक भी कम होगा। ठीक है, और अगर बैंगनी का पूछेगा तो याद रखिएगा बैंगनी का सिर्फ और सिर्फ तरंग दैर्घ्य कम होता है, बाद बाकी सब चीज़ सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट है, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? तो याद रखिएगा विद्युत फ्यूज जो विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव कर, पर कार्य करता है। विद्युत फ्यूज किसका बना होता है? तो विद्युत फ्यूज सीसा और टीन का बना हुआ एक धातु है। ठीक है, यानी कि स्टैनम और प्लम्बम का बना हुआ एक मिश्र धातु होता है जो घरों में इलेक्ट्रिक सर्किट में लगाई जाती है। ठीक है, तो ये किस प्रभाव पर कार्य करता है? तो उष्मीय प्रभाव पर। अगला है, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो देखिए विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? एम्पियर हो जाएगा। संकेत होता है इसका ए। ठीक है, वोल्ट किसका है? तो वोल्ट हो जाएगा किसका? विभव या फिर विभवांतर का। ओम किसका हो जाएगा? रेसिस्टेंस का। और वाट किसका हो जाएगा? विद्युत शक्ति का। किलोवाट घंटा किसका हो जाएगा? तो किलोवाट घंटा हो जाएगा आपका व्यावसायिक ऊर्जा का एसआई मात्रक। अगला प्रश्न है, किसी गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी? ठीक है, यदि आपने चैप्टर पढ़ा होगा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि एफ क्या होता है? F is equal to R by two होता है, यानी कि गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी में क्या संबंध होता है? F is equal to R by two होता है। यहाँ पर क्वेश्चन में हमें आर दे दिया गया है, त्रिज्या दे दिया गया है, रेडियस दे दिया गया है ना। तो क्या है, त्रिज्या का वैल्यू कितना है? बीस है। तो F is equal to twenty upon two divide कीजिएगा तो कितना निकल करके आएगा? टेन सेंटीमीटर इसका आंसर निकल करके आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है।
वैसे न्यूमेरिकल के लिए आपको चिंता नहीं करनी है, मैं किसी दिन न्यूमेरिकल के लिए एक वीडियो स्पेशल लेकर के आऊँगा और उसमें जितने भी न्यूमेरिकल होंगे सारे आपका कंप्लीट करवा दूंगा। अगला है, पायरुवेट के विखंडन से कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया कहाँ होती है? तो देखिए पायरुवेट का विखंडन से जो कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है, तो ये जो प्रक्रिया होती है कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। और इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? कोशिका का पावर हाउस भी कहा जाता है, एनर्जी हाउस भी कहा जाता है, या फिर बिजली घर भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, किसी पिंड का वास्तविक प्रतिबिंब समान आकार का प्राप्त करना है तो बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखेंगे? ठीक है, तो याद रखिएगा चाहे उत्तल लेंस का है, उत्तल दर्पण का है या अवतल दर्पण का है या अवतल लेंस का है, अगर प्रतिबिंब समान आकार का प्राप्त करना है तो उसे हमेशा और हमेशा कहाँ रखेंगे? वक्रता केंद्र पर। यदि प्रतिबिंब का साइज और वस्तु का साइज हमें इक्वल रखनी है तो वस्तु को चाहे दर्पण कोई भी कहे या लेंस कोई भी कहे, हमेशा और हमेशा कहाँ रखेंगे? वक्रता केंद्र पर ही रखेंगे। अगला है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो देखिए जनरेटर के द्वारा हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी को उत्पन्न कर सकते हैं, एसी करंट इलेक्ट्रिसिटी को, यानी कि जनित्र इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो लघु पथन को मैंने पहले वीडियो में अच्छे से समझाया है, आप उसे देख सकते हैं। तो देखिए लघु पथन के समय क्या होता है, विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है मैंने पहले वीडियो में बता रखा है, आप उसको देख लीजिएगा ताकि आपको सारा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स होता है, इसमें कितने सहसंयोजक बंध होते हैं? तो देखिए सहसंयोजक बंध के लिए आपको पहले तो संरचना बनाना होगा। ठीक है, तो अगर हम इथेन की संरचना सूत्र तैयार करें तो कुछ इस तरीके से तैयार होता है। ठीक है, और यहाँ पर सभी जगह क्या लगता है? हाइड्रोजन लगता है। तो इसमें अगर हम सहसंयोजी सहसंयोजक बंध की बात करें तो कितने हो जाएंगे, तो यहाँ से आप काउंट करना शुरू कीजिएगा। एक तो ये हो जाएगा बंध, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक बीच में सात, तो सात सहसंयोजक बंध बनाता है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या कितनी होती है? तो देखिए ओजोन की अगर हम बात करें तो ओजोन का केमिकल फार्मूला होता है ओ थ्री, यानी इसमें ऑक्सीजन के कितने परमाणु हैं? तीन परमाणु हैं। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ओजोन को याद रखिएगा, ओजोन जो है सूर्य से आने वाले यूवी रे से हमें प्रोटेक्ट करता है। ठीक है, और ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा सोलह सितंबर को मनाया जाता है। ओके, और ओजोन परत जो होता है उसमें कमी आती जा रही है, यानी ओजोन क्षेत्र का सबसे बड़ा कारण क्या है? तो हमारे द्वारा उत्पादित जितने भी फ्रेऑन गैस जिस भी मशीन से निकलता है वो सारा हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेऑन गैस आपके एग्जामिनेशन में बहुत कम देखने को मिलता है, आपके एग्जामिनेशन में सी एफ सी देखने को मिलेगा। ठीक है, यानी सी एफ सी जो है यह ओजोन परत में ह्रास का मुख्य कारण है। नेक्स्ट टाइम परागण किस में होता है? परागकण, तो याद रखिएगा परागकण जो होता है वह परागकोश में पाया जाता है। बाद में कि दलपुंज जो होता है, पुष्प जो होता है उसका बाहरी पार्ट होता है, और वर्तिकाग्र और स्त्रीकेसर जो है फीमेल पार्ट है। तो परागकण किस में होता है? परागकोश में होता है, और परागकण जो होता है यह पौधे का मेल पार्ट होता है या मेल गैमेट होता है।
नेक्स्ट है, विकास की दृष्टि से हमारे हमारे किससे अधिक समानता है? तो याद रखिएगा, विकास की दृष्टि से जो हमारी अधिकतर समानता है वह है चीन के विद्यार्थियों से। लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? तो लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक होता है डायोप्टर। लेंस की क्षमता जो होता है वो फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है, ठीक है। इससे भी क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं न्यूमेरिकल। किलोवाट घंटा किसका हो जाएगा? व्यावसायिक ऊर्जा का, जूल हो जाएगा उष्मा ऊर्जा का, ठीक है, और वाट हो जाएगा शक्ति का। अगला और इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रा क्या है? मैंने अभी जस्ट बताया, किलोवाट घंटा, डायोप्टर हो जाएगा किसका, अभी मैंने तुरंत बताया पिछले वीडियो पिछले क्वेश्चन में। तो विद्युत ऊर्जा डायोप्टर किसका हो जाएगा? डायोप्टर हो जाएगा लेंस का क्षमता का ऐसा मात्रक, किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा का ऐसा मात्रक, जूल हो जाएगा उसमें ऊर्जा का। और प्रश्न है आपका कि कार्बन के कितने अपरूप होते हैं?
इकसठवां बात हो जाएगा।
तो देखिए, कार्बन के अपरूपों की बात करें तो कार्बन के तीन अपरूप होते हैं, ठीक है। कौन कौन से अपरूप होते हैं वो भी देख लेते हैं। कार्बन के तीन अपरूप में एक तो हो जाएगा हीरा, ठीक है, दूसरा हो जाएगा आपका ग्रेफाइट, क्या हो जाएगा? ग्रेफाइट, और तीसरा हो जाएगा फुलेरिन, क्या हो जाएगा? फुलेरिन। कंफ्यूज नहीं करना, फ्लोरीन अलग चीज़ है, फ्लोरीन हेलोजन वर्ग से संबंधित है, और फुलेरिन जो है यह कार्बन का अपरूप है। तो कार्बन के तीन अपरूप हो गए, हीरा, ग्रेफाइट, फुलेरिन। और हीरा के बारे में याद रखिएगा, प्रकृति में सबसे पाया जाने वाला सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है आपका? हीरा है, ठीक है। ग्रेफाइट अधातु है, फिर भी करंट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कराता है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पूछा जाएगा कि वह कौन सा अधातु है जो विद्युत धारा का चालन कराता है, तो याद रखिएगा ग्रेफाइट जो है यह विद्युत धारा का चालन कराता है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन पादप हार्मोन है? ठीक है, देखिए पादप हार्मोन की बात करें तो पौधे में पांच प्रकार के पादप हार्मोन पाए जाते हैं, ठीक है। पादप हार्मोन क्यों जरूरी है? तो वृद्धि एवं विकास के लिए, शरीरों के वृद्धि एवं विकास के लिए हार्मोन की आवश्यकता होती है, और जंतु में भी हार्मोन का सिक्रेशन होता है और पादपों में भी हार्मोन का सिक्रेशन होता है। तो हार्मोन के सिक्रेशन के लिए शरीर में ग्रंथियां पाई जाती हैं। मैंने ग्रंथियों से संबंधित सेपरेट वीडियो बना रखा है, यदि आप देखना चाहते हैं तो उसको देख सकते हैं Playlist में। पादप की बात करें तो पादप में कौन कौन से पांच हार्मोन होते हैं? तो याद रखिएगा पादप में सबसे पहला हार्मोन हो जाएगा ऑक्सिन, ठीक है, दूसरा हो जाएगा जिब्रेलिन, तीसरा हो जाएगा साइटोकाइनिन, चौथा हो जाएगा ए बी ए यानी कि एब्सिसिक एसिड, और पांचवा हो जाएगा आपका एथिलीन, ठीक है। तो ये पांच प्रकार के पादप हार्मोन होते हैं। कौन कौन सा? जिसमें ऑक्सिन हो गया, जिब्रेलिन हो गया, एथिलीन हो गया, और एक कौन सा हो जाएगा साइटोकाइनिन और एब्सिसिक एसिड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। एक चीज़ याद रखिएगा, एथिलीन जो है एकमात्र गैसीय अवस्था में पाया जाने वाला हार्मोन है, ठीक है, और यह फल पकाने में मदद करता है, इसीलिए इसे फल पकाने वाला हार्मोन भी कहा जाता है। कृत्रिम रूप से फल पकाने के लिए किसका यूज किया जाता है? तो कृत्रिम रूप से, रूप से फल पकाने के लिए एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है, याद रहेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन प्रतिरोध प्रत्येक चार ओम का है, यदि इसे श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा? देखिए समतुल्य प्रतिरोध का फॉर्मूला क्या होता है, R equivalent is equal to, अगर श्रेणी क्रम में हो तो R one plus R two plus R three या फिर आगे जितने भी होंगे उसको लिख देंगे। और यदि यही समांतर क्रम में होता तो one upon R equivalent is equal to क्या हो जाता, one upon R one plus one upon R two, ठीक है। इस तरीके से आगे और भी प्रतिरोध अगर रहते तो हम कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा श्रेणी क्रम में पूछा गया तो हमारे लिए ये फार्मूला इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो हम फिर से कर लेते हैं। तीन प्रतिरोध दिया गया जिसका क्या है, चार ओम है प्रत्येक प्रतिरोध का वैल्यू, यानी कि R one plus R two plus R three, तो ये कितना है, चार प्लस चार प्लस चार, टोटल को जब इन, ऐड करेंगे तो हमारा वैल्यू कितना आएगा, बारह ओम आ जाएगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बारह ओम। अगला प्रश्न है, ओजोन परत के क्षय का कारण क्या है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ओजोन परत कहाँ पाया जाता है। तो याद रखिएगा ओजोन परत जो है यह समताप मंडल में पाया जाता है। किसमें? समताप मंडल में पाया जाता है। अब ये मंडल कहाँ पाए जाते हैं, अगर ये आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगा, ठीक है। वायुमंडल से संबंधित जितने भी मंडल हैं वो सारा हम अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो देखिए ओजोन परत जो है वो आपका समताप मंडल में पाया जाता है, ठीक है, जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी सुरक्षा करता है। तो ओजोन परत में छिद्र होना शुरू हो जाता है, किसके कारण? तो हमारे घरों में जो प्रयोग होने वाले मशीन होते हैं, एसी, रेफ्रिजरेटर या फिर मेकअप किट होता है, जैसे बहुत सारे मेकअप किट होते हैं, वो सारे इन सभी से क्या होता है कि गैसें निकलती हैं जो ऊपर जा कर के क्या करता है, ओजोन परत को ह्रास कराता है। तो देखिए ओजोन परत के क्षय का कारण कौन सा है, फ्रेऑन गैस है और सी एफ सी गैस है, ठीक है। आप याद रखिएगा सी एफ सी, क्योंकि मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है C F C. C F C का पूरा नाम होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्या होता है? क्लोरो, एक साथ लिखा है, ठीक है, स्पेस कम होने के कारण मैं नीचे लिख रहा हूँ क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है सी एफ सी का पूरा नाम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों, यानी कि फ्रेऑन गैस और सी एफ सी। नेक्स्ट है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, लिखा गया है परागकण होता है यहाँ पर, परागकण परागकोश से निकलकर वर्तिकाग्र तक पहुँचने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। यहाँ पर क्या हो जाता है, परागकण, ठीक है, क्या हो जाता है, परागकण परागकोश से निकलकर वर्तिकाग्र तक पहुँचने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। तो देखिए जब ही परागकण परागकोश से निकलकर वर्तिकाग्र तक आएगा तो इसे कहा जाएगा परागण। क्या कहा जाएगा? परागण, यानी कि पॉलिनेशन। क्या कहेंगे इसको हम? पॉलिनेशन कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन किस से बाहर निकलता है। तो देखिए प्रकाश संश्लेषण की जब प्रक्रिया होती है, ठीक है, या फिर डायरेक्ट इतना आप समझ लीजिए कि वायुमंडलीय गैस जो होते हैं, ठीक है, वायुमंडलीय गैसों का जो आदान प्रदान होता है पौधे में, वह इसमें एक संरचना पाई जाती है पत्तियों में, जिन्हें कहा जाता है रंध्र। और इन्हीं रंध्र, रंध्र को इंग्लिश में स्टोमेटा बोलते हैं, तो कभी-कभी स्टोमेटा भी आपके ऑप्शन में रह सकता है। तो रंध्र के माध्यम से क्या होता है, वायुमंडलीय गैस पौधे क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं, यानी ऑक्सीजन का भी और कार्बन डाइऑक्साइड का भी, ठीक है, किसके द्वारा, रंध्र के द्वारा। लेकिन यदि आप मान लीजिए कि क्रिया पूछ ले कि कौन सी क्रिया के द्वारा करता है, तो क्रिया हो जाएगा विसरण। कौन सी क्रिया, विसरण क्रिया द्वारा, ठीक है। और यदि पूछ ले कि पौधे जल, अ, जल और घुलित खनिज लवणों का अवशोषण मिट्टी से किस क्रिया द्वारा करते हैं, तो वो हो जाएगा परासरण। दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो देखिए इंसुलिन जो होता है कहाँ से स्रावित होता है? तो हमारे अग्नाशय के लैंगरहैंस की द्वीपिका के बीटा सेल से। देखिए इंसुलिन का लेवल अगर हमारे शरीर में घट जाता है तो क्या होता है? चीनी का लेवल बढ़ जाता है, जिसके कारण कौन सा रोग हो जाता है? मधुमेह रोग हो जाता है। नेक्स्ट है, दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंग दैर्घ्य अधिकतम होता है? ठीक है, तो देखिए अगर दृश्य प्रकाश की बात करेगा तो जो लाल रंग होता है इसका तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होता है। कितना होता है? तो अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम होता है। कितना? अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम। सबसे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य जो होता है लाल का होता है। और सबसे कम किसका होगा? बैंगनी का होगा, यानी कि वायलेट का होगा। कितना होगा? तो उनचालीस सौ एंगस्ट्रम। ठीक है, याद रहेगा, सबसे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य रेड का और सबसे कम तरंग दैर्घ्य वॉयलेट का। चूँकि सबसे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य रेड का होता है इसीलिए इसका प्रकीर्णन बहुत कम होता है, इसके पास शक्ति ज़्यादा होता है, प्रकीर्णन कम होता है। वॉयलेट के पास, वॉयलेट का जो तरंग दैर्घ्य है वह कम है, इसीलिए इसका झुकाव जो होगा यानी प्रकीर्णन जो होगा वो मैक्सिमम होगा। अगर आपसे पूछ ले, एक ट्रिक याद रखिएगा, लाल का जो होता है सिर्फ तरंग दैर्घ्य अधिक होता है, बाद में कि कुछ भी पूछ ले तो सारा का सारा क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। चाहे तो प्रकीर्णन पूछ ले या अपवर्तनांक पूछ ले, सारा कम हो जाएगा। बस तरंग दैर्घ्य लाल का अधिक होता है और बैगनी का तरंग दैर्घ्य कम होता है, बाद बाकी सब चीज़ अधिक होता है। ये ट्रिक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? देखिए तंतु को इंग्लिश में फिलामेंट भी बोलते हैं, तो कंफ्यूज मत कीजिएगा, यदि आपके एग्जामिनेशन में फिलामेंट रहे तो भी सेम आंसर आएगा। ठीक है, तंतु को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फिलामेंट। तो विद्युत बल्ब का जो तंतु होता है वो टंगस्टन का बना होता है। ठीक है, किसका? टंगस्टन का। और यदि यही तार के जगह, तंतु के जगह पर तार दे देता तो तार किसका बना होता है? तांबा का बना होता है, याद रखिएगा। ठीक है, अगर फिलामेंट पूछ ले यानी तंतु पूछ ले तो टंगस्टन, और तार पूछ लेगा तो तांबा। नेक्स्ट है, विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक क्या होता है? तो देखिए विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक होता है वाट। क्या होता है? विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक वाट। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओम किसका होता है? प्रतिरोध का होता है। ठीक है, ओम किसका? प्रतिरोध का। और किलोवाट घंटा किसका हो जाएगा? व्यावसायिक ऊर्जा का। और एम्पियर किसका हो जाएगा? करंट इलेक्ट्रिसिटी का। अगला है, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु क्या आवश्यक है? तो देखिए नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु यूरेनियम आवश्यक है। ठीक है, और वही कौन सा? तो यूरेनियम 235। याद रखिएगा, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम का प्रयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लेगा कि नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो याद रखिएगा यूरेनियम का। नेक्स्ट है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? याद रखिएगा, चाहे आपसे ग्लोबल वार्मिंग पूछ ले, चाहे आपसे ग्रीन हाउस इफेक्ट पूछ ले, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग पूछ ले या फिर ग्रीन हाउस इफेक्ट कह ले, दोनों के लिए क्या आंसर हो जाएगा? तो दोनों के लिए आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी उत्तरदायी है कार्बन डाइऑक्साइड और ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए भी उत्तरदायी है कार्बन डाइऑक्साइड। इसका अनुसूत्र याद रखिएगा, सी ओ टू होता है इसका अनुसूत्र। अगला है, लिटमस विलयन बैंगनी रंजक का होता है जो किससे प्राप्त किया जाता है? तो देखिए पादप को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और एक होता है थैलोफाइटा। ठीक है, कौन सा? थैलोफाइटा।
तो थैलोफाइटा में दो जीव जो हैं, यानी कि शैवाल और कवक, कौन सा? शैवाल और कवक, ये दोनों एक दूसरे पर क्या होते हैं? निर्भर होते हैं, यानी कि सहजीविता संबंध दिखाते हैं। और इन्हीं के सहजीविता संबंध को कहा जाता है लाइकेन। और हमारा जो लिटमस पत्र प्राप्त होता है इसी लाइकेन के द्वारा प्राप्त होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लाइकेन, यानी लिटमस पत्र किससे प्राप्त होता है? लाइकेन के द्वारा। अगला प्रश्न है, एक्वारेजिया मिश्रण में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का अनुपात क्या होता है? तो देखिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि एच सी एल का अनुपात पूछ लेगा नाइट्रिक अम्ल से, यानी कि एच एन ओ थ्री। इसका जब भी रेशियो पूछता है तो याद रखिएगा थ्री इज टू वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थ्री इज टू वन हो जाएगा, यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का थ्री और एच एन ओ थ्री का वन। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अंडाणु का निषेचन कहाँ होता है? तो देखिए यहाँ पर आपको पिक दिख रहा होगा, इसको बोलते हैं फैलोपियन नलिका। क्या बोलते हैं? फैलोपियन नलिका। और यहीं पर क्या होता है? अंडाणुओं का निषेचन होता है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि अंडाणु का निषेचन कहाँ होगा, तो याद रखिएगा फैलोपियन नलिका। इसे एक और नाम दिया जाता है डिंबवाहिनी। क्या नाम दिया जाता है? डिंबवाहिनी। इंग्लिश में फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं। तो याद रखिएगा निषेचन की प्रक्रिया जो होती है वो फैलोपियन ट्यूब में होता है। नेक्स्ट है, गोलीय दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध होता है? तो याद रखिएगा गोलीय दर्पण के जब भी फोकस दूरी की बात करेगा तो ये क्या होता है? वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है फोकस दूरी। ठीक है, यानी कि F is equal to R by two, कौन से ऑप्शन में है? सी ऑप्शन में है। नेक्स्ट है, विद्युत हीटर में तार किस कुंडली, तार की कुंडली किस तत्व की बनी होती है? तो देखिए हीटर में हीटिंग एलिमेंट के रूप में जो प्रयोग किया जाता है, तो हीटिंग एलिमेंट के रूप में प्रयोग किया जाने वाला जो एलिमेंट है वो होता है आपका नाइक्रोम। किसका किसका मिश्रण होता है? तो निकेल का और क्रोमियम का मिश्र धातु होता है। किसका किसका? निकेल और क्रोमियम का मिश्र धातु होता है नाइक्रोम, जो कि हीटिंग एलिमेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है। कोई विद्युत हीटर हो या फिर किसी भी प्रकार का हीटर हो, चाहे आयरन ही क्यों ना हो, उसमें भी याद रखिएगा हीटिंग एलिमेंट की जब भी बात आएगी ना, हीटिंग एलिमेंट की जब भी बात आएगी चाहे किसी भी उपकरण में, ठीक है, तो किसका प्रयोग किया जाएगा? नाइक्रोम का। अगला है C N H two N hydrocarbon group किसका सूत्र है? ठीक है, तो देखिए C N H two N जो है वह किसका है? तो मैंने बताया था आपको एल्केन का क्या हो जाएगा, एल्केन का हो जाएगा C N H two N plus two. ठीक है, अल्कीन का क्या हो जाएगा? वही C N H two N जो कि आपका क्वेश्चन है। और एल्केन का, एल्काइन का क्या हो जाएगा? C N H two N minus two. और एल्कील का क्या हो जाएगा? C N H two N plus one. क्या हो जाएगा? प्लस वन, यहाँ माइनस टू होगा। ठीक है, अल्केन का क्या? C N H two N plus two, alkene का C N H two N, alkyne का C N H two N minus two और एल्कील का हो जाएगा C N H two N plus one. ठीक है, क्वेश्चन कहा गया था C N H two N किसका है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B correct answer, यानी अल्कीन का।
अगला है कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाली धातु और अधातु का नाम बताएं। देखिए यहाँ पर धातु भी पूछ लिया गया है, अधातु भी पूछ लिया गया है। तो धातु होता है वो होता है पारा, जिसका संकेत होता है एच जी यानी हाइड्राइजाइरम। और अधातु की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, अधातु हो जाएगा आपका ब्रोमीन। क्या हो जाएगा, ब्रोमीन। तो ऑप्शन नंबर सी में दोनों दिया गया है, पारा और ब्रोमीन। ऐसा ना हो कि आप डी टिक कर दें क्योंकि आपको सब में दिख रहा है, लेकिन सब टिक करेंगे तो यहाँ पर गलत हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन नंबर बी में इंडिकेट कर दिया गया है साफ साफ कि पारा और ब्रोमीन ऑप्शन नंबर सी में है। अगला प्रश्न है आनुवंशिकी के जनक कौन है? तो देखिए जेनेटिक्स का फादर किसे माना जाता है? तो याद रखिएगा जेनेटिक्स का जो फादर होता है ये किन्हें माना जाता है, मेंडल को माना जाता है, ग्रेगर जॉन मेंडल। और इन्होंने अपने प्रयोग के लिए कौन से पौधे का चयन किया था? तो मटर के पौधे का चयन किया था। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आनुवंशिकता का जनक कौन है, मेंडल है। अगला प्रश्न है निम्न निम्नलिखित में मछली, केंचुआ और मनुष्य के मुख्य श्वसन अंगों के नाम सुमेलित नहीं है। तो इसमें आपको दिया गया है इसमें कौन है जो सुमेलित नहीं है। तो देखिए मछली का श्वसन अंग होता है गिल्स, एकदम सही है। केंचुआ का होता है त्वचा, एकदम सही है। मच्छर का क्या हो जाएगा, चूंकि मच्छर कीट है तो श्वास नली यानी कि ट्रैकिया, ये भी सही है। और मनुष्य में किसके द्वारा होता है, फेफड़ा के द्वारा होता है, यानी कि चारों ऑप्शन सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। मछली का श्वसन अंग गिल्स या गलफड़ा, केंचुआ का त्वचा है ना, और मछली का मच्छर का क्या हो जाएगा, श्वास नली या ट्रैकिया, और मनुष्य का फेफड़ा। अगला प्रश्न है निम्न में किसका अर्थ जल होता है? तो देखिए याद रखिएगा हाइड्रो का अर्थ क्या होता है, जल होता है। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो देखिए निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है, तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। कितना, तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। या कभी कभी वैसे भी लिख लेगा तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। क्या, किलोमीटर प्रति सेकंड, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड या तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए क्वेश्चन क्या है कि दो गुने दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड किसका चाल होता है, मतलब किस में प्रकाश की चाल होती है, और two point five into ten to the power eight metre per second किस में प्रकाश की चाल होती है, यह दोनों को बताएंगे। ऑप्शन मैं आपको दे देता हूँ, एक होगा, एक का आंसर होगा पानी, ठीक है, और एक का आंसर होगा कांच। आपको बताना है कि कांच में कितना होता है प्रकाश का चाल और पानी में कितना होता है प्रकाश का चाल, ये आप हमें कमेंट करके बताइएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। विद्युत चुंबक बनाने के लिए किस पदार्थ के छड़ का उपयोग होता है? तो देखिए विद्युत चुंबक बनाने के लिए नर्म लोहा का प्रयोग किया जाता है। अगला है लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है? तो देखिए जब लेंस की बात करेगा, ठीक है, लेंस की जब बात करेगा तो लेंस में मुख्य फोकस की संख्या दो हो जाएगी, और यदि दर्पण की बात करेगा तो दर्पण में फोकस की संख्या केवल और केवल एक होती है। ठीक है, दर्पण में एक लेकिन लेंस में दो हो जाएगा। ठीक है, अब कहिए कैसे, तो देखिए अगर कोई भी लेंस बनाएंगे तो उसके लिए दो गोले का यूज होगा। ठीक है, दो गोले का। अब इस गोले का ये कर, क्या हो जाएगा, केंद्र हो जाएगा और ये केंद्र हो जाएगा। तो अब मान लीजिए ये सारा अगर हटता है तो एक लेंस हमें बन करके आता है ऐसा, ठीक है, जिसमें से एक केंद्र यहाँ और एक केंद्र यहाँ होगा। तो इनके बीच इससे प्रधान अक्ष के समानांतर जब प्रकाश की किरण जाएगी, ठीक है, तो प्रधान अक्ष के समानांतर जाएगी तो क्या होगा, लेंस से क्या होगा, अपवर्तित होगा, और अपवर्तित होने के बाद फोकस से गुजरेगा। कहाँ से गुजरेगा, फोकस से गुजरेगा। तो एक इधर होगा, अगर मान लेते इधर से लाइट देते हैं तो इधर से गुजरेगा, यानी कि दो हो जाएगा। तो लेंस में कितने होते हैं, दो होते हैं। अगला है हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह होती है। तो देखिए हमारे घरों में 220 वोल्ट एसी यानी कि प्रत्यावर्ती धारा की आपूर्ति की जाती है और 50 हर्ट्ज, ठीक है, कौन सा, 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की प्रत्यावर्ती धारा हमारे घरों में आपूर्ति करी जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ए में है 220 वोल्ट और 50 वोल्ट। याद रखिएगा ये जो है एसी करंट होता है। क्या होता है, एसी करंट यानी प्रत्यावर्ती धारा। ऑप्शन में हो सकता है डीसी दे दे यानी डिस्ट, दिष्ट करंट यानी दिष्ट धारा, तो ये आंसर नहीं होगा क्योंकि हमारे घरों में एसी का सप्लाई किया जाता है और उसकी जो क्षमता होती है वो कितनी होती है, 220 वोल्ट या फिर 50 हर्ट्ज। अगला है ताप बढ़ने से चालक के प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो देखिए चालक का जो प्रतिरोध होता है वह कुछ बातों पर निर्भर करता है, जैसे चालक पदार्थ की प्रकृति पर। चालक पदार्थ जो है उसकी प्रकृति क्या है, प्रकृति के, के ऊपर भी डिपेंड करेगा, क्योंकि सभी पदार्थ की जो कंडक्टिविटी होती है अलग-अलग होता है, क्यों, रेसिस्टिविटी अलग-अलग होने के कारण, ठीक है। या फिर तार की लंबाई पर भी डिपेंड करता है, तार की मोटाई पर भी डिपेंड करता है, ठीक है, और ताप पर भी डिपेंड करता है। तो याद रखिएगा यदि ताप बढ़ता है तो क्या होगा, प्रतिरोध बढ़ जाएगा, ठीक है। ताप बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, लंबाई बढ़ेगा तो भी प्रतिरोध बढ़ जाएगा, ठीक है। लेकिन लंबाई यदि तार का मोटाई बढ़ता है तो प्रतिरोध घट जाएगा, ठीक है। अगला है किसी वस्तु का प्रतिबिंब आँख के किस भाग पर बनता है। तो याद रखिएगा प्रतिबिंब जो बनता है आँख के कौन से भाग पर, रेटिना पर बनता है। ऑप्शन में कहाँ है, ऑप्शन में रेटिना कहीं नहीं है, ठीक है, लेकिन रेटिना का एक और नाम है दृष्टिपटल, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज का आखिरी प्रश्न है विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो खोज है वह किया था फैराडे ने, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, ठीक है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था, फैराडे ने किया था।
इक्यानवा नंबर प्रश्न है कि साग सब्जियों का विघटन होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है। ठीक है, देखिए साग साग सब्जी का विघटन, साग सब्जियों का विघटन होने का मतलब क्या होता है, उसका टूटना। टूटेगा कब, जब ये वेस्ट बनेंगे यानी कि ख़राब हो जाएंगे, इसमें कीड़े मकोड़े लगेंगे तो ये क्या होगा, विघटन होना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि विघटन कौन करेगा, जो डिकम्पोजर होगा वो क्या करेगा, उसको डिकम्पोज करने का काम करेगा। और जब विघटन करेगा तो इससे क्या रिलीज होगी, उष्मा रिलीज होगी, हीट एनर्जी रिलीज होगी, ठीक है। और जिस भी रिएक्शन में हीट एनर्जी रिलीज होती है यानी कि जिस भी अभिक्रिया में उष्मा ऊर्जा मुक्त होती है उस अभिक्रिया को क्या बोलते हैं, उष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं, उष्माक्षेपी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोनों इंपॉर्टेंट है, बोर्ड के एग्जामिनेशन में पूछा जाता है इसका परिभाषा भी कि उष्माक्षेपी क्या होता है। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में उष्मा का उत्सर्जन होता है उष्माक्षेपी, और जिस रासायनिक अभिक्रिया में उष्मा का उत्सर्जन नहीं होता है उसे क्या कहते हैं, उष्मा शोषी।
अगला प्रश्न है, जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में कौन सा दोष होता है? तो देखिए, निकट वस्तु को अगर साफ नहीं देख सकता है, निकट रखी वस्तु को साफ नहीं देख सकता तो उसमें होता है दूरदृष्टि दोष। याद रखिएगा, ठीक उल्टा याद रखिएगा, ठीक है। क्यों होता है अगर उतना समझाऊँ तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, है ना। तो बस इतना आप याद रखिएगा कि जिस जो भी नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता उसमें दूरदृष्टि दोष होगा, यानी कि ऑप्शन बी का करेक्ट आंसर होगा। इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है कि यदि कोई व्यक्ति दूरदृष्टि दोष से ग्रसित है तो किस प्रकार के लेंस का से उसको उपचारित किया जाता है। तो देखिए, दू में ऊ आ रहा है ना, तो दू में जब ऊ आ रहा है तो ऊ से एक ही लेंस है, कौन सा? उत्तल लेंस, ठीक है। दू से कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस। दू ऊ, यानी ऊ वाला वर्ड इसमें भी आ रहा है, ऊ वाला जो उच्चारण है दू में आ रहा है, तो ऊ से उत्तल याद रखिएगा। और निकट दृष्टि दोष में कौन सा? अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। और जरा दृष्टि दोष में कौन सा किया जाता है? द्विफोकसी लेंस, यानी कि बाईफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसमें द्विफोकसी लेंस में होता क्या है, उत्तल और अवतल दोनों प्रकार के लेंस को मिक्स करके बनाया जाता है। रतौंधी किसकी कमी से होता है? तो याद रखिएगा, रतौंधी जो होता है यह विटामिन ए की कमी से होता है, और विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? गाजर, ठीक है, क्या है? गाजर है। तो सारा पॉइंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, विद्युत अपघटन में इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन जो है वह कहाँ मुक्त होता है? तो देखिए, विद्युत अपघटन जब कराया जाता है वाटर का, ठीक है, या फिर किसी भी चीज़ का, तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन है वह किधर जाता है? तो याद रखिएगा एनोड की तरफ जाता है। किस साइड जाता है? एनोड की तरफ। नेक्स्ट है, सीसा और टीन के मिश्र धातु को क्या कहा जाता है? तो ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड के एग्जामिनेशन में न जाने कितना बार ये रिपीट हुआ है। तो देखिएगा, सीसा और टीन का जो मिश्र धातु होता है उसे बोलते हैं फ्यूज़। क्या बोलते हैं? फ्यूज़ बोलते हैं। पीतल किसका मिश्र धातु है? तो मैंने एक ट्रिक बताया था आपको, क्या ट्रिक बताया था? पिताजी करके, ठीक है। पिताजी अगर आप याद रखते हैं तो आसानी से इसका आंसर कर पाएंगे। पी फॉर पीतल, त फॉर तांबा और ज फॉर जस्ता, यानी जो पीतल होता है वह तांबा, किसका किसका? तांबा और जस्ता का क्या होता है? मिश्र धातु होता है। कभी-कभी इसका संकेत दे दिया जाएगा तांबा का सी यू और जस्ता का जेड एन यानी कि जिंक। अगला प्रश्न है, कवक में पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है? ठीक है, तो देखिए कवक जो होता है यह परपोषी होता है, यानी कि इसमें क्लोरोफिल अपना नहीं होता है, और जिस भी जीव में अपना क्लोरोफिल नहीं होता है वह भोजन स्वयं संश्लेषित नहीं कर पाएगा। हालांकि इसका आंसर परपोषण भी होगा, लेकिन परपोषण के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जिनमें एक आता है मृतजीवी पोषण। ठीक है, तो जब भी मृतजीवी पोषण रहे तो आप मृतजीवी पोषण को टिक आउट करोगे। यदि ऑप्शन में मृतजीवी नहीं रहता तब आप परपोषण को टिक आउट कर सकता था। ठीक है, तो कवक में पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है? तो कवक में मृतजीवी पोषण पाया जाता है। और याद रखिएगा, जिसमें भी मृतजीवी पोषक पाया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? अपघटक कहा जाता है, यानी कि डीकम्पोजर, अपघटक। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लेंस को अभिसारी लेंस कहा जाता है? ठीक है, तो देखिए दो प्रकार के लेंस होते हैं। एक लेंस ऐसा होता है, अगर इससे हम कोई भी लाइट रे को क्रॉस करवाएंगे तो ये क्या होगा?
इससे जो लाइट रेज जाएगा वो अपवर्तित होने के बाद एक जगह मर्ज होगा। दूसरा ऐसा लेंस होता है, ठीक है, अगर उससे हम लाइट को क्रॉस करवाएंगे तो वह क्या होगा, अपसरित हो जाता है। इट मीन्स क्या, फैल जाता है। तो फैलना को बोलते हैं अपसरित होना। फैलना को क्या बोलते हैं, अपसरित होना। तो उत्तर अवतल लेंस जो होता है वह अपसरित करता है, इसीलिए अपसारी लेंस बोलते हैं। और उत्तल लेंस जो होता है अभिसरित करता है, मतलब एक जगह मर्ज करता है, इसीलिए उत्तल लेंस को क्या बोलते हैं, अभिसारी लेंस करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, क्योंकि यह अपने से होकर जाने वाले प्रकाश की किरणों को क्या कर देता है, एक बिंदु पर मर्ज कर देती है। अगला प्रश्न है, सक्रियता श्रेणी में सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन है? फ्रेंड्स यदि आप रेलवे की तैयारी करते हैं तो ये याद जरूर कर लीजिएगा, सक्रियता श्रेणी, ठीक है। तो सक्रियता श्रेणी में जो सबसे अधिक क्रियाशील धातु होता है वो होता है पोटेशियम। कौन सा होता है, पोटेशियम। याद रखिएगा पोटेशियम का संकेत क्या होता है, के होता है, ठीक है, यानी कि कैलियम। पोटेशियम का संकेत क्या होता है, के होता है, यानी कि कैलियम। कैलियम क्या है, इसका लैटिन नाम है। तो सबसे ज़्यादा सक्रिय कौन सा है, पोटेशियम। इसके बाद कौन सा है, सोडियम, यानी कि एन ए। अगर ऑप्शन में आपका पोटेशियम नहीं रहता है तो आप सोडियम को टिक आउट कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा सक्रिय धातु जो होता है वो पोटेशियम होता है, दूसरा होता है सोडियम। अगला है, विद्युत परिपथ में मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? यहाँ पर मीटर नहीं होगा, एमीटर होगा, ठीक है, इसको चेक सही कर लीजिए, मीटर नहीं एमीटर। एमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ, देखिए एक होता है एफ ए एस और एक होता है वी आई पी, ठीक है। मान लीजिए अगर आपको किसी को फंसाना हो तो आप किस प्रकार के लोगों को फंसाओगे, वी आई पी लोगों को फंसाना लोग पसंद करते हैं। ट्रिक है, बस इसको ज़्यादा नहीं लीजिएगा, मैं ट्रिक के तरीके से बता रहा हूँ। क्या करते हैं लोग, वी आई पी लोगों को फंसाना चाहते हैं ताकि उससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो पाए। वी आई पी लोगों को फंसाना चाहते हैं, तो वी आई पी और एफ ए एस। देखिए ये जो आपका वी है ये हो जाएगा वोल्ट मीटर, ठीक है, आई को साइलेंट रखते हैं और पी जो है आपका पैरेलल हो जाएगा, यानी कि वोल्ट मीटर को किस में लगाया जाता है, पैरेलल में, यानी कि समानांतर क्रम में। कौन से क्रम में, समानांतर क्रम में। यहाँ पर एफ से हो जाएगा फ्यूज, ए से हो जाएगा एमीटर। फ्यूज और एमीटर को किस क्रम में, एस से श्रेणी क्रम में हो जाएगा, ठीक है, यानी फ्यूज और एमीटर को श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में कहा गया एमीटर, तो एमीटर को भी किसमें, श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, वृक्क किस तंत्र का एक भाग है? तो देखिए वृक्क जो है यह किस तंत्र का भाग है, तो वृक्क आपका है उत्सर्जन तंत्र का भाग, क्योंकि किडनी जो है हमारे शरीर में जितने भी इम्प्योरिटी होती है उसको क्या करता है, फिल्ट्रेट करने का कार्य करता है। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला है, किसी चालक के छोरों के बीच विभवांतर V, प्रतिरोध आर, प्रवाहित धारा आई के बीच क्या संबंध होता है? तो आपने ओम्स लॉ पढ़ा होगा, ओम्स लॉ के हिसाब से क्या होता है, V is equal to I R होता है। क्या होता है, V is equal to I R होता है।
इसी को आप उलट पुलट करके तीन फार्मूले तैयार कर सकते हैं। क्या तैयार कर सकते हैं? आई को रहने दीजिए, वी आर को इधर ले आइए तो क्या हो जाएगा? V upon R is equal to I, एक ये हो सकता है। और अगर आर को इधर छोड़ देते हैं तो V upon I is equal to R. ये तीन प्रकार के फार्मूले तैयार होते हैं। तो यहाँ पर पूछ रहे हैं क्या संबंध है, तो V is equal to I R होता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक पिकोमीटर का मान कितना होता है? तो आपने केमिस्ट्री फिजिक्स क्लास फिजिक्स में क्लास नाइन्थ में ये चीज़ को पढ़ा होगा, ठीक है। ये उपसर्ग मानक मात्रक है। तो एक पिकोमीटर की बात करें तो याद रखिएगा एक पिकोमीटर का वैल्यू कितना होता है? एक पिकोमीटर का वैल्यू होता है दस पर पावर माइनस बारह, ठीक है। दस पर पावर माइनस छः को बोलते हैं माइक्रोमीटर, और दस पर पावर नौ को क्या बोलते हैं? माइनस नौ को क्या बोलते हैं? नैनोमीटर, ठीक है। और दस पर पावर पंद्रह मीटर को क्या बोलते हैं? फेमटोमीटर। याद रखिएगा क्वेश्चन में पिकोमीटर कहा गया है, दस पर पावर माइनस बारह इसका आंसर। अगला है नर युग्मक कहा जाता है। तो देखिए नर युग्मक जो होता है वह किसे कहा जाएगा? शुक्राणु को, ठीक है। स्पर्म जो होता है इन्हें हम क्या बोलते हैं? नर युग्मक बोलते हैं। फीमेल युग्मक किसे बोलते हैं, यानी कि मादा युग्मक किसे बोलते हैं? ओवा को, यानी कि अंडाणु को बोलते हैं। इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है जिब्रेलिन क्या है? तो देखिए पादप में पांच प्रकार के हार्मोन होते हैं, और मैंने इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाया है, पाँच से छः मिनट का वीडियो, आप उसको देख सकते हैं प्लांट हार्मोन के बारे में। सभी का क्या कार्य है वो सारा चीज़ मैंने उसमें अच्छे से डिस्कस करा है, ठीक है। तो जिब्रेलिन क्या है? एक प्रकार का पादप हार्मोन है। सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है पादप में फ्लोएम किसके संवहन के लिए उत्तरदायी होता है? तो मैंने इसका भी ट्रिक बताया था। पादप में दो प्रकार के संवहन ऊतक होते हैं, एक जाइलम और एक क्या होता है? फ्लोएम, ठीक है। फ्लोएम में भी फ वर्ड आ रहा है और इसमें फल में भी फ वर्ड आ रहा है। तो फल क्या है? खाद्य पदार्थ है, तो खाना का स्थानांतरण कौन कराएगा? फ्लोएम कराएगा। और जल, जौ में भी जल और जाइलम में भी जौ होता है फर्स्ट, ठीक है। तो याद रखिएगा जाइलम जो होता है जल और घुलित खनिज लवणों का परिवहन कराता है, और दोनों को सम्मिलित रूप से क्या बोलते हैं? संवहन बंडल। जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण क्या होता है? देखिए याद रखिएगा अगर सॉलिड सब्सटेंस से करंट इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह हो तो याद रखिएगा इसमें जो गतिशील कण होगा वो कौन होगा? इलेक्ट्रॉन होगा। लेकिन जब किसी सॉल्यूशन से होगा, यानी कि विलयन से होगा, तो विलयन से जब गतिशील जो कण होगा वो क्या होगा? आयन होगा। क्या होगा? आयन होगा। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है चालक तार से, तार तो सॉलिड होता है, तो इसमें क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। और यदि लिक्विड पूछता, जल वगैरह पूछ लेता, तो क्या हो जाता? आयन हो जाता। अगला है पत्तियों का मुरझाना किस हार्मोन के कारण होता है? तो मैंने पांच हार्मोन के बारे में बताया है वीडियो में, आप उसको देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर पूछा है पत्तियों का मुरझाना किस हार्मोन के कारण होता है? तो एब्सिसिक हार्मोन जो होता है, एब्सिसिक एसिड जो होता है, यह पौधे में वृद्धि रोधक हार्मोन कहलाता है। क्या कहलाता है? वृद्धि रोधक हार्मोन। तो पत्तियों का मुरझाना एब्सिसिक एसिड के कारण ही होता है।
अगला है पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल से कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो देखिए पवन विद्युत जनित्र जो होता है वह पवनों से क्या करता है, करंट इलेक्ट्रिसिटी को तैयार करता है। तो उसमें पूछा जा रहा है कि पवन का जो चाल होता है वह कितना होना चाहिए। तो पवन का चाल कितना होना चाहिए? पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए। कितना? पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। याद रखिएगा पवनों का देश किसे कहा जाता है? डेनमार्क को कहा जाता है। किसे? डेनमार्क को। अगला प्रश्न है, मोटर गाड़ी चालक के सामने कौन सा दर्पण लगा होता है? मोटर गाड़ी चालक के सामने, सामने कहने का मतलब कि यह साइड मिरर की बात कर रहा है, ठीक है। साइड मिरर यानी कि पश्च दृश्यक। तो पश्च दृश्यक की जब भी बात आएगी तो उत्तल दर्पण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन वही अगर सर्च लाइट होता, हेड लाइट के बारे में बात करता तो इसका आंसर क्या हो जाता है? अवतल दर्पण। नेक्स्ट है, प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो देखिए प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है आपका? सूर्य है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रा क्या होता है? तो देखिए विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रा क्या होता है? किलोवाट घंटा होता है। क्या होता है? किलोवाट घंटा। एम्पियर किसका है? करंट इलेक्ट्रिसिटी का। जूल किसका है? तो ऊर्जा का। और ओम किसका है? तो रेसिस्टेंस का। अगला प्रश्न है, हरे पौधे क्या कहलाते हैं? तो देखिए इकोसिस्टम में जो होता है जैव घटक और अजैव घटक के जो आपसी संबंध होता है इसको इकोसिस्टम बोला जाता है, यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र। और पारिस्थितिकी तंत्र में जो दो घटक होते हैं जैव और अजैव, तो इसमें जैव घटक के तीन घटक होते हैं। एक होता है उत्पादक, ठीक है, और एक होता है उपभोक्ता, ठीक है, क्या होता है? उपभोक्ता। और तीसरा होता है अपघटनकर्ता। क्या होता है? अपघटनकर्ता। तो देखिए उत्पादक जो होता है सारे पौधे होते हैं, तो जितने पौधे होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उपभोक्ता कहा जाता है। नेक्स्ट है, एड्स का पूरा नाम क्या होता है? तो देखिए एड्स का पूरा नाम पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, याद रखिएगा। एड्स का पूरा नाम होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, acquired immuno deficiency syndrome. ठीक है, याद रखिएगा। इसी में क्वेश्चन पूछा जाता है एचआईवी का। किसका? एचआईवी का। तो याद रखिएगा ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस होता है। क्या होता है? Human immuno deficiency virus. Next है, किस लेंस को अपसारी लेंस कहा जाता है? तो मैंने इसी वीडियो में समझा है, अपसारी लेंस कहा जाता है उत्तल लेंस को, क्योंकि ये लाइट को क्या कर देता है? अपसरित कर देता है, यानी फैला देता है। भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो देखिए भोजन का जो पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो ये भी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, क्योंकि इससे भी क्या होता है, हीट एनर्जी निकलती है। नेक्स्ट है, कैल्शियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो याद रखिएगा कैल्शियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? बीस होती है। ग्यारह किसका होता है? सोडियम का होता है। छब्बीस किसका होता है? लोहा का होता है। और सत्रह किसका होता है? क्लोरीन का होता है। मैंने जो भी लिया है सारा गिना चुना और इम्पोर्टेंट लिया है, तो सारा इम्पोर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। कैल्शियम का बीस, सोडियम का ग्यारह, लोहा का छब्बीस और क्लोरीन का सत्रह।
अगला है चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो देखिए चींटी के डंक में फॉर्मिक अम्ल या फिर मेथेनॉइक अम्ल कहा जाता है, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? दोनों हो जाएगा। इसमें से एक IUPAC नेम है और एक साधारण नाम है, ठीक है। तो कोई भी ऑप्शन में रह सकता है आपका, या तो फॉर्मिक रह सकता है या तो मेथेनॉइक अम्ल रह सकता है। अगला है आवर्त सारणी में कितने उदग्र कॉलम है? देखिए मैंने आवर्त सारणी को बड़े अच्छे से समझाया है। रेलवे वाले यदि स्टूडेंट्स देख रहे हैं इस वीडियो को तो उसके लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यदि आप 18 का रेलवे का पेपर उठा कर देखेंगे तो उसमें एक क्वेश्चन Periodic table से रहता ही रहा है, सभी सेट में एक एक क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो मैंने Periodic table को बेहतरीन तरीके से समझाया है, आप उसे देख लेंगे, ठीक है। 18 मिनट का वीडियो है, उसमें सारा का सारा चीज़ मैंने कवर किया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में कहा गया है आवर्त सारणी का जो उदग्र स्तंभ होता है या कॉलम होता है उसे क्या कहा जाता है? उदग्र का मतलब होता है खड़ा, तो खड़ा जो होता है इसको बोलते हैं हम लोग वर्ग। क्या बोलते हैं? वर्ग, यानी क्लास। तो इसकी संख्या कितनी होती है? तो इसकी संख्या होती है 18। कितनी होती है? 18 इसकी संख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वृक्क संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई किसे कहते हैं? देखिए वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ठीक है। किडनी जो होता है उसी को हिंदी में हम लोग वृक्क बोलते हैं, और इसका पूछा गया है structural structural and functional unit. तो वृक्क जो होता है उसका स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट यानी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई जो होता है उसे कहा जाता है नेफ्रॉन, ठीक है। और इसी का एक और नाम है वृक्क नलिका, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ए और सी दोनों। न्यूरॉन किसका है? तो न्यूरॉन है तंत्रिका उत्तक का। किसका? तंत्रिका उत्तक का। याद रखिएगा न्यूरॉन को ही तंत्रिका कोशिका कहा जाता है। अगला है कोशिका में पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कोशिका में जो पावर हाउस होता है उसे क्या कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहीं पर क्या होता है, रिस्पायरेशन की प्रक्रिया होती है और ग्लूकोज का क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है और यहाँ से क्या निकलता है, एटीपी के रूप में एनर्जी मुक्त होता है और शरीर के सभी भागों तक ट्रांसपोर्टेशन होता है उसका, ठीक है। इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस, एनर्जी हाउस या फिर बिजली घर। लाइसोसोम को क्या बोलते हैं? लाइसोसोम को बोलते हैं आत्मघाती थैली, ठीक है, या एटम बम। राइबोसोम को क्या बोलते हैं? प्रोटीन की फैक्ट्री, क्योंकि हमारे शरीर में प्रोटीन का जो संश्लेषण होता है राइबोसोम में होता है। गोल्जिकाई को क्या बोलते हैं? तो गोली गोल्जिकाई को बोलते हैं कोशिका का यातायात प्रबंधक।
आज का आखिरी प्रश्न है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में श्वसन क्रिया को क्या कहते हैं? तो देखिए हमारे शरीर में दो तरीके का श्वसन पाया जाता है, मतलब श्वसन की दो क्रियाएं होती हैं। एक होता है जिसमें ऑक्सीजन उपस्थित होता है यानी कि प्रेजेंट होता है, और एक ऐसा होता है जिसमें ऑक्सीजन क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो जो ऑक्सीजन की एब्सेंट में अगर भोजन अणुओं का विखंडन होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, अवायवीय श्वसन, और उपस्थिति में हो तो वायवीय श्वसन या ऑक्सी श्वसन, ठीक है। इसका correct answer option number B हो जाएगा।
ओके, देखिए अगर हमारे पेशी कोशिकाओं में ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जो श्वसन होता है तो अवायवीय श्वसन कहते हैं, और अवायवीय श्वसन के कारण ही हमारे कोशि पेशी कोशिकाओं में क्या होता है, लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है। और इसी लैक्टिक एसिड की वजह से क्या होता है, पेशी कोशिकाओं में दर्द या क्रैम्प देना शुरू करता है। तो यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि पेशी कोशिकाओं में दर्द किस एसिड के कारण होता है, तो याद रखना है लैक्टिक एसिड की वजह से। ठीक है,
गंगा सफाई योजना कब प्रारंभ हुआ था? तो देखिए गंगा सफाई योजना जो है वह 1985 में प्रारंभ किया गया था। ए करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा 1985। अगला प्रश्न है, किसी बल्ब से एक मिनट में 120 कूलम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है तो विद्युत धारा का मान क्या होगा? देखिए न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। मैंने आपसे पिछले वीडियो में भी कहा था कि यदि आपको न्यूमेरिकल पर वीडियो चाहिए तो कमेंट करिए, लेकिन आप लोगों में से किसी ने भी कमेंट नहीं किया। ठीक है, तो हमें लगता है शायद आप लोगों को न्यूमेरिकल का ज़रूरत नहीं है, है ना। यदि ज़रूरत है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए ताकि हम जल्द से जल्द न्यूमेरिकल का वीडियो आप लोगों के लिए लाएँ। ठीक है, इसकी अगर बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा गया है किसी बल्ब से एक मिनट में 120 कूलम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है। क्या क्या दे दिया गया है, यहाँ पर हमें टाइम दे दिया गया है एक मिनट। कितना? एक मिनट। एक मिनट को अगर हम लोग सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो कितना सेकंड होगा? 60 सेकंड। ठीक है, और हमारा चार्ज क्या दे दिया गया है? चार्ज दिया गया है 120 कूलम्ब। पूछा क्या गया है? धारा, यानी I is equal to what. तो आप लोग जानते हैं कि I is equal to क्या होता है? Q अपॉन T होता है, होता है ना। क्या होता है? I is equal to Q upon T होता है। तो यहाँ पर Q का वैल्यू कितना दिया गया है? 120। ठीक है, और टाइम यानी T का वैल्यू कितना दिया गया है? एक मिनट यानी कि 60 सेकेंड। जब इसको डिवाइड करेंगे तो वैल्यू कितना आ जाएगा? 2। लेकिन ध्यान में रखना है यहाँ पर विद्युत धारा का मान पूछा गया तो विद्युत धारा को किस में मापा जाता है? एम्पियर में ना, तो 2 एम्पियर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो देखिए स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? प्रिज्म का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आप लोगों ने वर्ण विक्षेपण पढ़ा होगा जिसमें 7 रंगों की एक पट्टी प्राप्त होती है जिसे स्पेक्ट्रम या वर्णपट कहा जाता है वर्ण विक्षेपण के बाद। तो उसे प्राप्त करने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? प्रिज्म की आवश्यकता पड़ती है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो एसआई मात्रक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम होता है। सूचित किससे किया जाता है? तो सूचित किया जाता है ओमेगा से। किससे? ओमेगा से। और इसका साइन क्या होता है ओमेगा का? कुछ ऐसा साइन होता है। ठीक है, याद रखेंगे। अगर हम बात करें एम्पियर किसका होता है एसआई मात्रक, तो एम्पियर होता है विद्युत धारा का। ठीक है, किलोवाट घंटा क्या हो जाएगा? व्यावसायिक ऊर्जा का, और वोल्ट हो जाएगा विभवांतर और विभव दोनों का। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
परिपथ में विद्युत धारा की माप किससे की जाती है? तो देखिए परिपथ में विद्युत धारा जो मापी जाती है वह एमीटर के द्वारा मापी जाती है। कोई भी चालक तार है, इससे जो करंट इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है तो इसका मेजरमेंट करने के लिए एक उपकरण का यूज किया जाता है और उसका नाम क्या है? एमीटर। वोल्ट मीटर द्वारा क्या मापा जाता है? विभवांतर मापा जाता है, है ना। क्या मापा जाता है वोल्ट मीटर के द्वारा? विभवांतर मापा जाता है। स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा ब्लड प्रेशर यानी कि बीपी मापा जाता है, रक्तचाप, और बैरोमीटर के द्वारा वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। याद रखना है, सारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। क्वेश्चन में कहा गया विद्युत धारा को किससे मापा जाता है? तो एमीटर से। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सरल सूक्ष्मदर्शी में किस दर्पण का प्रयोग होता है? तो देखिए सरल सूक्ष्मदर्शी में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नीला तोतिया, हरा तोतिया और सफ़ेद तोतिया का रासायनिक नाम क्या है? ठीक है, तो नीला तोतिया का होता है कॉपर सल्फेट, ठीक है, हरा तोतिया का होता है फेरस सल्फेट और सफ़ेद तोतिया का होता है जिंक सल्फेट। ठीक है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, ये किसका हो गया? नीला तोतिया का, जिसको हम लोग नीला थोथा भी बोलते हैं। जिंक सल्फेट किसका हो जाएगा? तो ये हो जाएगा सफ़ेद तुतिया, ठीक है, या सफ़ेद थोथा का। और फेरस सल्फेट किसका हो जाएगा आपका? हरा तुतिया, है ना, या हरा थोथा का। याद रखेंगे, तीनों इंपॉर्टेंट हैं। हालांकि यहाँ पर ऑप्शन देने में मिस्टेक हो गया, यहाँ पर आप ऑल कर लेंगे। ऑल कर लेने के बाद यहाँ पर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्लोरोफिल वर्णक का रंग कैसा होता है? ठीक है, यानी क्लोरोफिल जो वर्णक होता है वह किस रंग का होता है? तो क्लोरोफिल वर्णक जो होता है वह हरा रंग का होता है। ठीक है, पौधे में पाया जाता है क्लोरोफिल वर्णक और इसका कलर कैसा होता है? हरा होता है। और इसी क्लोरोफिल के कारण पौधे में फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है और इसी क्लोरोफिल के कारण क्या होता है? पत्तियों का रंग हरा होता है। क्वेश्चन पूछेगा क्लोरोफिल का निर्माण कहाँ होता है? तो याद रखिएगा ग्रेना भाग में होता है। यूरो टू का संबंध किससे है? देखिए यूरो टू जो है वह एक प्रकार का वायु प्रदूषक है। क्या है? वायु प्रदूषक है। याद रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ओम के नियम में किसका मान नियतांक होता है? तो देखिए ओम्स लॉ आपने पढ़ा होगा। ओम्स लॉ के हिसाब से क्या कहा गया है कि यदि चालक के भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं किया जाए और उससे विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो चालक के दोनों सिरों पर जो विभवांतर उत्पन्न होता है वह क्या होता है? विद्युत धारा के समानुपाती होता है। तो यहाँ पर भौतिक अवस्था के बारे में बात किया किया जाता है, खास करके टेम्परेचर। अगर टेम्परेचर में किसी भी प्रकार की चेंजिंग ना करें तब हो जाएगा क्या? विद्युत धारा और विभवांतर समानुपाती होगा। करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ताप। आकाश का रंग नीला किस घटना का परिणाम है? तो देखिए आकाश का रंग नीला जो होता है वह प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। ठीक है, आकाश का रंग नीला किसके कारण होता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तो देखिए बॉक्साइट जो है यह एल्यूमिनियम का अयस्क है। लोहा का क्या हो जाएगा? मैग्नेटाइट या आयरन पायराइट। ठीक है, मैग्नेटाइट या आयरन पायराइट। पारा का क्या हो जाएगा? सीनेबार हो जाएगा। ठीक है, याद रखेंगे।
कहा गया है बॉक्साइड तो एल्यूमिनियम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर लिया है। बॉक्साइड किस धातु, बॉक्साइड जो है किस धातु का अयस्क है, तो एल्यूमिनियम का। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेंडल ने अपने प्रयोग में किस पौधे का चयन किया था? तो देखिए मेंडल ने अनुवंशिकता संबंधी सबसे पहला प्रयोग किया था और इन्होंने अपने प्रयोग में मटर के पौधे को चुना था। कौन सा पौधा? मटर का पौधा चुना था। इन्होंने दो प्रकार का प्रयोग किया था, एक संकर संकरण और द्विगुण संकरण। एक संकर संकरण का पूछा जाता है फिनोटाइप रेशियो, ठीक है। तो एक संकरण संकरण का फिनोटाइप अगर रेशियो पूछता है तो याद रखिएगा फिनोटाइप रेशियो क्या हो जाएगा, तीन अनुपात एक, और जीनोटाइप पूछता है तो एक अनुपात दो अनुपात एक, ठीक है, याद रखेंगे। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मटर। कौन सा रसायन ओजोन स्तर के अपक्षय के लिए उत्तरदायी होता है? देखिए अगर हम पृथ्वी को, पृथ्वी के वायुमंडलों की बात करें तो पृथ्वी के वायुमंडल के ऊपर चार लेयर पाए जाते हैं, ठीक है। सबसे पहला तो क्षोभ मंडल, ठीक है, उसके बाद समताप मंडल, आयन मंडल और ऊपर चला गया तो बाह्य मंडल, ठीक है। तो ये जो हमारा ओजोन स्तर है ये समताप मंडल में पाया जाता है, ठीक है। और समताप मंडल में ओजोन लेयर पाया जाता है और यह सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से क्या करता है, हमें प्रोटेक्ट करने का काम करता है, है ना। तो ओजोन लेयर में क्या होता जा रहा है, कमी होती जा रही है, अपक्षय होता जा रहा है। कारण क्या है इसका? तो हमारे दैनिक जीवन में जो उपयोग किए जाते हैं विभिन्न प्रकार के उपकरण, उससे निकलने वाला F C gas, C F C gas या फिर फ्रेऑन गैस। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होइएगा, सी एफ सी सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। एफ सी और फ्रेऑन बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन तीनों इसके ओजोन अपक्षय के लिए उत्तरदायी होता है। सी एफ सी का पूरा नाम होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला है एक किलो वाट घंटा का मान कितना होता है, ठीक है। तो एक किलो वाट घंटा का मान कितना होता है, आप इसको रटना नहीं है, इसको डिराइव कर लेनी है, ठीक है। देखिए एक किलो वाट घंटा की बात करेंगे तो घंटा में कितना होता है, छत्तीस सौ सेकेंड होता है, छत्तीस सौ सेकेंड होता है ना। और यहाँ पर क्या कहा गया है, एक किलो वाट घंटा, तो किलो का वैल्यू कितना होता है, एक हज़ार होता है ना। तो छत्तीस सौ को एक हज़ार से गुना कर दीजिए, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, छत्तीस गुने दस पर power one two three four five, कितना हो जाएगा, दस पर पावर छः। तो छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच किसी भी ऑप्शन में है, जी हाँ इस ऑप्शन में है छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच, ठीक है। इसका ऑप्शन करेक्ट ये भी हो जाएगा। अब कहिएगा कैसे, तो सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है। देखिए अगर हम इसमें दस से गुना कर दें और दस से भाग कर दें तो क्या जाएगा, three point six into ten to the power ये फाइव और ये वन जुड़ करके कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ए भी होगा और सी भी होगा, ठीक है, याद रखिएगा। ओजोन परत कहाँ पाया जाता है, तो मैंने अभी जस्ट बताया था ओजोन परत कहाँ पाया जाता है, समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है। क्षोभ मंडल में मौसमी घटनाएं होती हैं, मौसम संबंधी जितनी घटनाएं होती है वह सारा का सारा क्षोभ मंडल में होता है। समताप मंडल को वायुयान उड़ने का आदर्श आदर्श केंद्र माना जाता है और बेतार संचार जो होता है वह आयन मंडल से संपादित होता है। ओजोन परत कहाँ पाया जाता है, तो समताप मंडल में।
द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो देखिए द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक लिखा था डार्विन ने, चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन ने। इन्होंने प्राकृतिक चयन का सिद्धांत दिया था। यह भी याद रखिएगा कि प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? तो चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन ने दिया था। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रत्यावर्ती धारा किस उपकरण से प्राप्त होती है? प्रत्यावर्ती धारा मीन्स एसी करंट। तो एसी करंट जो होता है वह किससे? जनरेटर से प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, मोटर किसी भी प्रकार की एनर्जी को प्रोड्यूस खुद से नहीं करता है। ये करंट यानी कि विद्युत धारा को कौन से यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, यानी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। और बैटरी जो है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। हालांकि बैटरी से जो एनर्जी निकलती है वह एसी ना रहती, ना रह के क्या होता है, डीसी होता है। ठीक है, यानी दिष्ट धारा। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रत्यावर्ती धारा जनरेटर से प्राप्त होता है, यानी कि जनित्र से। ओम के नियम का गणितीय मान क्या होता है? तो ओम्स लॉ के हिसाब से क्या होता है, V is equal to I R. ठीक है, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रक्तचाप किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? तो मैंने अभी कुछ समय पहले ही बताया था किसके द्वारा मापा जाता है, स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा। वोल्टमीटर के द्वारा विभवांतर मापा जाता है, एमीटर के द्वारा विद्युत धारा, है ना, और बैरोमीटर के द्वारा वायुमंडलीय दाब। स्फिग्मोमैनोमीटर रक्तचाप को मापता है। और पूछ लेगा कि स्वस्थ व्यक्ति का बीपी कितना होता है, तो याद रखिएगा एक सौ बीस बट्टा अस्सी एम एम एच जी। ठीक है, यानी मिलीमीटर पारे का दाब 120 हो जाता है सिस्टोलिक प्रेशर और 80 क्या हो जाता है, डायस्टोलिक प्रेशर। आनुवंशिकी का पिता किसे माना जाता है? तो मैंने अभी जस्ट बताया था कि जेनेटिक्स से संबंधित जो स्टडी है सबसे पहले किसने किया था, मेंडल ने किया था। ठीक है, कौन से पौधे का चयन किया था, मटर के पौधे का चयन किया था। इसीलिए मेंडल को क्या कहा जाता है, आनुवंशिकता का जनक, यानी कि जेनेटिक्स का जनक। कभी-कभी आपसे जेनेटिक्स भी दे लेगा तो ये भी टर्म याद रखिएगा। Father of genetics Charles Robert, sorry Gregor John Mendel. विद्युत धारा किस में मापा जाता है? देखिए इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज करेंगे और गलती आंसर करेंगे। विद्युत धारा जो होता है किसमें मापा जाता है, क्वेश्चन ये कहा गया है, ये नहीं कहा गया है कि किससे मापा जाता है। तो विद्युत धारा जो है मापा जाता है, किसमें मापा जाता है, एम्पियर में मापा जाता है, लेकिन मापा किससे जाता है, एमीटर से। ठीक है, हमारे घरों में जो करंट इलेक्ट्रिसिटी आती है, मापने का जो उपकरण है वह है एमीटर। मापा किसमें जाता है, एम्पियर में। तब तो कभी करंट इलेक्ट्रिसिटी को लिखा जाता है तो एक्स एम्पियर लिखा जाता है, है ना, एम्पियर, एम्पियर में मापा जाता है, याद रखेंगे। शुक्राणु का निर्माण कहाँ होता है? देखिए शुक्राणु जो है यह मेल गैमेट है। क्या है, मेल गैमेट है शुक्राणु, और इसका निर्माण कहाँ होता है, वृषण में होता है। वृषण को इंग्लिश में टेस्टिस बोला जाता है। टेस्टिस में क्या होता है, शुक्राणु का निर्माण होता है। ठीक है, और ये जो फैलोपियन नलिका है, फैलोपियन नलिका भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होती है, यानी कि निषेचन जो होता है वह कहाँ होता है, फैलोपियन नलिका में। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। निषेचन तो फैलोपियन नलिका, और शुक्राणु का निर्माण कहाँ होता है, वृषण में।
विद्युत मोटर में ऊर्जा का रूपांतरण कैसे होता है? तो मैंने अभी तुरंत बताया था कि विद्युत मोटर जो होता है यह विद्युत ऊर्जा को लेता है और यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, विद्युत ऊर्जा को लेकर के यांत्रिक ऊर्जा में बदलेगा। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है विद्युत मोटर। नेक्स्ट है, विद्युत धारा के किस प्रभाव से बिजली की घंटी कार्य करती है? तो देखिए बिजली की घंटी की अगर बात करें तो बिजली की घंटी जो होती है यह विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करती है। ठीक है, और हमारे घरों में जो आयरन का प्रयोग किया जाता है, हीटर का प्रयोग किया जाता है, वह कौन से प्रभाव पर? उष्मीय प्रभाव पर कार्य किया जाता है, है ना। कौन से प्रभाव पर कार्य कर, कार्य करता है? तो विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। क्या क्या? तो हमारे घरों में जो हीटर का प्रयोग किया जाता है या फिर आयरन का प्रयोग किया जाता है, यानी यूँ समझ लीजिए कि जितने भी हीट वाले कंपोनेंट होते हैं जो कि बिजली से चलते हैं तो वो उसमें प्रभाव पर कार्य करता है। और उसमें हीटिंग एलिमेंट के रूप में क्या लगाया जाता है? नाइक्रोम लगाया जाता है, है ना। क्वेश्चन में कहा गया था बिजली की घंटी किस प्रभाव पर कार्य करता है? तो चुंबकीय प्रभाव पर। सोने की शुद्धता के मापन किस रूप में की जाती है? तो देखिए सोने की शुद्धता का जो मापन होता है वह कैरेट में करी जाती है। ठीक है, और शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? चौबीस कैरेट का होता है। और हमारे घरों में जो आभूषण बनाए जाते हैं या सोनार जो आभूषण बनाता है उसमें बाईस कैरेट सोना होता है। ठीक है, और बाकी जो बचा भाग होता है उसमें तांबा का प्रयोग करा जाता है। अगला है, चाकू की सहायता से किस धातु को काटा जाता है? तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, न जाने कितना बार ये एग्जामिनेशन में रिपीट हुआ है। तो चाकू को, चाकू की सहायता से हम सोडियम को काट सकते हैं, पोटेशियम को काट सकते हैं, है ना। क्या क्या? सोडियम, पोटेशियम और लिथियम तीनों को काट सकते हैं। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समतल दर्पण द्वारा कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो देखिए समतल दर्पण द्वारा हमेशा और हमेशा कैसा प्रतिबिंब बनेगा? काल्पनिक प्रतिबिंब बनेगा। और काल्पनिक प्रतिबिंब को कभी भी पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। मैंने समतल दर्पण का एक सेपरेट वीडियो बनाया है, आप चाहे तो उसे Playlist में जा कर के देख सकते हैं। मैंने सभी सब्जेक्ट का अलग अलग Playlist बना दिया है। फिजिक्स का Playlist है, है ना, उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। अगला है, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? तो देखिए मानव नेत्र जो होता है उसमें उत्तल लेंस पाया जाता है, है ना। उत्तल लेंस टाइप का स्ट्रक्चर होता है हमारा जो ह्यूमन आई होता है उसमें। और इसके द्वारा जो लाइट रेज को रिफ्लेक्ट करके रेटिना पर डाला जाता है और रेटिना पर इसका प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो वास्तविक और उल्टा बनता है। यह भी क्वेश्चन पूछता है कि आँख में रेटिना का प्रति, आँख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो याद रखिएगा रेटिना पर बनता है। कैसा बनता है? तो वास्तविक बनता है और उल्टा बनता है, लेकिन मस्तिष्क को इसको सीधा करने की, देखने की क्षमता होती है। क्वेश्चन कहा गया मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस होता है? उत्तल लेंस होता है।
आज का आखिरी प्रश्न है, एमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है? तो देखिए, इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में भी डिस्कस कराया था। मान लीजिए आपको किसी को पसंद करना है तो आप कैसे लोगों को पसंद करोगे या फंसाओगे? तो हम अक्सर वीआईपी लोगों को फंसाना पसंद करते हैं, है ना, वीआईपी लोगों को फंसाना पसंद करते हैं। तो वी फॉर क्या हो जाएगा? वोल्ट मीटर। आई को साइलेंट रखेंगे। वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? पैरेलल में जोड़ा जाता है, यानी कि समानांतर, ठीक है। और फ्यूज़ और एमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? सीरीज़ में जोड़ा जाता है, यानी श्रेणी क्रम में। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, वीआईपी लोगों को फंसाना, क्या है? वीआईपी लोगों को फंसाना। F for fuse, F for ammeter, दोनों को किस क्रम में? सीरीज़ में, यानी श्रेणी क्रम में। वीआईपी यानी कि वोल्ट मीटर को किसमें? पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है। यहाँ पर पूछा गया है एमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है, तो फर्स्ट यानी कि ए फॉर एमीटर, तो एमीटर को सीरीज़ में जोड़ा जाता है, यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक क्या कहलाते हैं?
श्रेणी क्रम में।
ठीक है, देखिए यदि आपने कार्बनिक कंपाउंड पढ़ा होगा तो उसमें पढ़ा होगा दो तरीके का जो यौगिक होता है वो बनता है। ठीक है, एक तो होता है कि इलेक्ट्रॉन के साझा से बनता है, ठीक है, यानी कि बॉन्ड बना के होता है, और एक क्या होता है इलेक्ट्रॉन के सीधे स्थानांतरण से होता है। कहने का मतलब जैसे कि मान लीजिए कि आपका सोडियम क्लोराइड बनता है तो N A plus C L minus करके बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, आयनों का स्थानांतरण होता है। आयनों का क्या होता है, स्थानांतरण होता है। तो आयनों के स्थानांतरण से जो भी यौगिक बनते हैं, ठीक है, उन्हें कहा जाता है आयनिक यौगिक, या कह लें कि इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से जो यौगिक बनते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, आयनिक यौगिक कहा जाता है, ठीक है। और यदि कहा जाए कि इलेक्ट्रॉन के सहसंयोजक बंधनों से बनेगा, यानी इलेक्ट्रॉन यदि बॉन्ड बनाता है, बंधन बनाता है किसी से, ठीक है, यानी कि स्थानांतरण ना करके क्या करे, साझा करे इलेक्ट्रॉन का, तो इलेक्ट्रॉन का यदि साझा करता है तो उस तरीके से बने यौगिक को क्या कहेंगे, सहसंयोजी यौगिक कहेंगे। यहाँ पर कहा गया स्थानांतरण, याद रखिएगा स्थानांतरण और साझा अलग अलग चीज़ होता है, ठीक है। स्थानांतरण का मतलब होता है सीधा दे देना और साझा का मतलब होता है एक दूसरे से फेरबदल करके मतलब बॉन्ड बना के रखना, ठीक है। तो यहाँ पर अगर स्थानांतरण तो स्थानांतरण से बनता है आयनिक यौगिक, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है पीतल किसका उदाहरण है, ठीक है। तो पीतल जो है एक मिश्र धातु है। क्या है पीतल? मिश्र धातु है। किसका मिश्रण है? तो पीतल जो है यह तांबा और जस्ता का मिश्रण है। किसका? तांबा और जस्ता का मिश्रण है, ठीक है। यानी कि तांबा को क्यूप्रम बोलते हैं सीयू, और तांबा को क्या बोलते हैं, सॉरी जिंक, जस्ता को क्या बोलते हैं, जिंक बोलते हैं, ठीक है। तो हो सकता है आपके आपसे केमिकल फार्मूला दे करके भी पूछ लिया जा सके, तो दोनों याद रखिएगा। अगला है कार्बन हाइड्रोजन से सहयोग कर क्या बनाता है, ठीक है। तो देखिए भाई कार्बन जब हाइड्रोजन से सहयोग करेगा तो क्वेश्चन में ही आंसर छिपा हुआ है, कार्बन हाइड्रोजन से सहयोग कर हाइड्रोजन कार्बन बनाएगा, मतलब हाइड्रोकार्बन बनाएगा। बी इसका नहीं, बी नहीं, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाइड्रोकार्बन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला है आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य को क्या कहा जाता है? तो भाई मैंने Periodic table पहले ही करा रखा है, ठीक है, इम्पोर्टेंट है, वो 18 मिनट का वीडियो है। यदि आप 18 मिनट का वीडियो देख लेते हैं तो Periodic table से गारंटी देता हूं कि एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। तो वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको देख सकते हैं, या फिर Playlist, केमिस्ट्री का एक Playlist बना हुआ है, उसमें जाकर के आप उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वहाँ से क्वेश्चन सीधे सीधे आपके एग्जामिनेशन में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है प्रथम वर्ग, तो सबसे पहले बात कर ले आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है, ठीक है। देखिए आवर्त सारणी यदि आपने देखा है तो उसमें जो उदग्र स्तंभ होता है, ठीक है, यानी कि खड़ा वाला जो स्तंभ होता है वो वर्ग कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? वर्ग। और इसकी कुल संख्या कितनी है? अट्ठारह है, ठीक है। और एक होता है लेटी हुई रेखा, यानी कि क्षैतिज लाइन। क्षैतिज लाइन को क्या बोलते हैं? आवर्त बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आवर्त। और इसकी कुल संख्या कितनी होती है? आवर्त की कुल संख्या होती है सात, ठीक है। दोनों पॉइंट याद रखिएगा, वर्ग पूछ लिया तो अठारह होता है और आवर्त पूछ लिया तो कितने? सेवन, ठीक है, दोनों याद रखिएगा। अब यहाँ पर कह रहा है कि प्रथम वर्ग के सदस्य को क्या कहा जा रहा है, तो सिंपल है भाई, प्रथम वर्ग के सदस्य को क्या कहा जाता है? क्षारीय धातु। क्या कहा जाता है? क्षारीय धातु। दूसरे वर्ग के सदस्य को क्या, क्या कहा जाता है? क्षारीय मृदा धातु। चौदहवां याद रखिएगा, चौदहवें वर्ग को कहा जाता है सिक्का धातु, ठीक है। सत्रहवें वाले को बोला जाता है हेलोजन वर्ग, और अठारहवें वाले को क्या बोला जाता है? निष्क्रिय वर्ग, नोबेल वर्ग, शून्य वर्ग, बहुत सारे इसके नाम हैं, ठीक है। और याद रखिएगा निष्क्रिय वर्ग में जो सबसे पहला तत्व आता है वो कौन सा है? हीलियम, ठीक है। और हीलियम के बाह्यतम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। बाद बाकी जितने भी निष्क्रिय वर्ग, जितने भी निष्क्रिय तत्व हैं, ठीक है, सभी के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं भाई। तो याद रखिएगा सारा का सारा इंपॉर्टेंट है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला है विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, ठीक है। अभी रेलवे का जो पेपर हो रहा है उसमें विटामिन से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। एनटीपीसी का पेपर चल रहा है उसमें विटामिन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। यदि आपका कमेंट होगा तो मैं विटामिन पर एक वीडियो बना दूंगा आपके लिए, ठीक है। यहाँ पर फिलहाल बात करते हैं विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, तो विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी। क्या होता है? विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी, ठीक है। विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो क्या है? रेटिनॉल है। क्या है? रेटिनॉल। यह भी याद रखिएगा, विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखें। नेक्स्ट है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की उपस्थिति कितनी होती है, ठीक है। अगर आपने संसाधन पढ़ा होगा तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये एक प्रकार का प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है। और वायुमंडल जो है वह गैसों का मिश्रण है जिसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है नाइट्रोजन, ठीक है। क्या पाया जाता है? नाइट्रोजन। इसकी प्रतिशतता कितनी होती है? तो नाइट्रोजन की प्रतिशतता होती है अठहत्तर प्रतिशत, ठीक है। ये इक्कीस प्रतिशत किसका है? तो इक्कीस प्रतिशत है ऑक्सीजन का, ठीक है। Zero point zero three percent इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये होता है आपका कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा, ठीक है। और zero point nine four percent किसका हो जाएगा? आर्गन का हो जाएगा, जो कि एक प्रकार का नोबेल गैस है। और सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला नोबेल गैस कौन सा है वायुमंडल में? तो आर्गन ही है, ठीक है। तो इसमें जितने भी ऑप्शन मैंने दिया है सारा का सारा इंपॉर्टेंट है भाई, सारा को याद कर लेना, नहीं तो फिर पछताना पड़ेगा बाद में। चलिए अगला देखते हैं।
अगला है एन ए ओ एच क्या है, है ना, एन ए ओ एच बोले तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। और सोडियम हाइड्रोक्साइड को क्या बोलते हैं भाई, सोडियम हाइड्रोक्साइड को बोलते हैं कास्टिक सोडा। क्या बोलते हैं, कास्टिक सोडा। बेकिंग सोडा जब पूछ लेगा तो याद रखिएगा सोडियम बाइकार्बोनेट बोले तो N A H C O three, okay, N A H C O three किसका, बेकिंग सोडा, इट मीन्स खाने वाला सोडा। और धोवन सोडा का क्या हो जाएगा, N A two C O three, क्या हो जाएगा, N A two C O three, it means धोने वाला सोडा, ठीक है, यानी सोडियम कार्बोनेट। दोनों याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, caustic soda. अगला प्रश्न, मादा जनन तंत्र के भाग नहीं है, ठीक है। यदि आपने फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पढ़ा होगा तो उसमें उसका फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का जो स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरीके का होता है, ठीक है। यहाँ पर ओवरी होता है, ठीक है, ओवरी फैलोपियन ट्यूब से इस तरीके से कनेक्टेड होता है, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब, यहाँ पर होता है अंडाणु, ठीक है। ये वाला पार्ट हो गया आपका गर्भाशय, ये वाला पार्ट हो गया आपका योनि, ठीक है। और इसी फैलोपियन ट्यूब में क्या होता है, नर युग्मक और मादा युग्मक यानी कि शुक्राणु और अंडाणु का निषेचन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है कि मादा जनन तंत्र का भाग कौन नहीं है भाई, तो अंडाशय तो है ही, डिंब वाहिनी भी है ही जिसे फैलोपियन ट्यूब कहते हैं, सर्विक्स भी है, ठीक है, सर्विक्स भी है, लेकिन वृषण नहीं है। वृषण को इंग्लिश में बोला जाता है टेस्टिस। क्या बोला जाता है भाई, टेस्टिस बोला जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा टेस्टिस जो है यह मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का पार्ट है और इसी में किसका निर्माण होता है भाई, स्पर्म का निर्माण होता है, शुक्राणु का, ठीक है, याद रखिएगा। अगला, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है। अब देखिए ग्रंथि वाली बात आ गई तो ग्रंथि से रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके लिए भी मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या आप बायोलॉजी के Playlist में जाकर के आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, अगर वो देख लेते हैं तो आपको ग्लैंड से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, ठीक है। कहा गया मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, ठीक है, तो सबसे बड़ी ग्रंथि जो होती है वह यकृत होती है। यकृत को इंग्लिश में बोला जाता है लीवर। क्या बोलेंगे, लीवर, सबसे बड़ा ग्रंथि होता है। सबसे छोटी ग्रंथि की बात करेगा तो क्या हो जाएगा भाई मेरे, पीयूष हो जाएगा। पीयूष ग्रंथि सबसे बड़ी ग्रंथि है। अब देखिए यहाँ पर अग्नाशय जो है, अग्नाशय सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि। मिश्रित ग्रंथि बोले तो जो एंजाइम और हार्मोन दोनों का सिक्रेशन करता है, है ना। और उसके बाद पिनियल ग्लैंड जो है, पिनियल ग्लैंड को कहा जाता है बायोलॉजिकल क्लॉक। बायोलॉजिकल क्लॉक बोले तो टाइम को मेजरमेंट करने वाला क्लॉक, ठीक है। हमारे शरीर में भी एक घड़ी है पिनियल ग्लैंड नाम का, याद रखिएगा। अगला है सर्च लाइट का परावर्तक सतह कैसा होता है, तो याद रखिएगा सर्च लाइट का जो परावर्तक सतह होता है वह अवतल होता है। साइड मिरर पूछ लेगा तो उत्तल हो जाएगा। अब अगला है डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिणत करता है, तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। डायनेमो जो है वह किस प्रकार की ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को किस में बदलेगा, तो भाई विद्युत ऊर्जा में बदलेगा। यदि आप ने देखा होगा पुराना वाला साइकिल, तो साइकिल में भी डायनेमो का यूज़ करा जाता था, है ना, रात के अंधेरे में लाइट के लिए, ठीक है। तो वो जो डायनेमो था उसको, वो जो पहिया होता था उसमें चिपका दिया जाता था, तो जब पहिया रोटेट करता था उसके साथ डायनेमो का जो आर्मेचर था वो भी रोटेट करता था, ठीक है। और उससे क्या होता था, यांत्रिक ऊर्जा उसको मिलती थी और यांत्रिक ऊर्जा से उसको क्या कर, किस में कन्वर्ट कर देता था, विद्युत ऊर्जा में, जिससे क्या जलता था, बल्ब जलता था।
अगला है, घरों में विद्युत से दुर्घटना किसके कारण होता है? तो भाई घरों में जो विद्युत से दुर्घटना होगा वो शॉर्ट सर्किट के कारण होगा, ठीक है, किसके कारण? शॉर्ट सर्किट के कारण हो जाएगा। अगला है, सिनेबार किसका अयस्क है? तो भाई मेरे सिनेबार किसका अयस्क है? पारा का अयस्क है, ठीक है, किसका अयस्क? पारा। संकेत होता है एच जी, बोले तो हाइड्राइर जायरम, ओके, सिनेबार पारा का अयस्क है यानी हाइड्राइड जायरम का, ठीक है। एल्यूमिनियम का अयस्क क्या है? बॉक्साइड, ठीक है, एल्यूमिनियम का बॉक्साइड याद रखिएगा, लोहे का हेमेटाइट रखिएगा और तांबा का कॉपर पायराइट याद रखिएगा, ठीक है, सबका पूछता है। नेक्स्ट है, एक अनुसूत्र परंतु विभिन्न संरचना सूत्र वाले यौगिक क्या कहलाते हैं? तो भाई ये आपका सब्जेक्टिव टाइप में भी पूछा जा सकता है कि समावयवी किसे कहते हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। एक अनुसूत्र परंतु विभिन्न संरचना सूत्र वाले यौगिक क्या कहलाते हैं? समावयवी कहलाते हैं। अगला है, रक्त का थक्का बनाने में कौन सहायक है? तो रक्त को थक्का बनाने के लिए टीकाणु भी चाहिए और इसी का नाम है प्लेटलेट्स। रक्त पट्टिकाणु को ही प्लेटलेट्स बोलते हैं और साथ साथ एक विटामिन भी चाहिए, ठीक है। विटामिन के जो है यह रक्त पट्टिकाणु और प्लेटलेट्स के निर्माण में मदद करता है, ठीक है, इसीलिए विटामिन के भी हो जाएगा इसका आंसर, यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। अब एक बात आती है कि हमारे शरीर में ऐसा कौन सा पिगमेंट है जिसके कारण शरीर में रक्त नहीं जमता है? तो क्या हो जाएगा उसका आंसर? हिपेरिन। क्या हो जाएगा? हिपेरिन। हिपेरिन है जो हमारे शरीर में ब्लड को थक्का नहीं बनने देता है, लेकिन जैसे ही कटता फटता चोट लगता है, बाहरी संपर्क में आता है तो वह जम जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर रक्त पट्टिकाणु या कह लें प्लेटलेट्स, इसी का वैज्ञानिक नाम होता है थ्रोम्बोसाइट या फिर विटामिन के कह लें, इसके कारण क्या होता है? ब्लड थक्का बन जाता है। अगला है, वृक्क के संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? भाई वृक्क बोले तो किडनी, ठीक है, और किडनी का संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई यानी किडनी का जो स्ट्रक्चर तैयार होता है और किडनी जो वर्क करता है वह किसके कारण करता है? तो वो करता है नेफ्रॉन के कारण और वृक्क कोशिका के कारण। मतलब डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी और सी। मैक्सिमम स्टूडेंट ने क्या किया होगा? नेफ्रॉन को देखा होगा, धड़ाक से किक मार दिया होगा, ठीक है, तो वो गलत हो जाएगा भाई मेरे। objective question है तो आपको पूरा ऑब्जेक्टिव में मतलब जितने भी ऑप्शन रहेंगे सारे को पढ़ना है, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, है ना। आप कहोगे कि भाई मैंने तो सही बनाया गया है, लेकिन जब रिजल्ट आएगा तो पता चलेगा मार्क्स ऑब्जेक्टिव में घट कैसे गए, तो यही घटने का कारण है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में आप टोटल ऑप्शन पढ़ेंगे उसके बाद आंसर करें, क्योंकि आपके पास बहुत सारे टाइम रहेंगे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है, एक कोशिकीय शैवाल में जल का परिवहन किस क्रिया द्वारा होता है? तो भाई जितने भी एक कोशिकीय जीव हैं, सिर्फ शैवाल ही नहीं, जितने भी एक कोशिकीय या निम्न श्रेणी के जीव हैं उसमें परिवहन की जो प्रक्रिया होती है वह विसरण क्रिया से द्वारा होगा। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं? तो दांत कहाँ होगा भाई? मुख में ही होगा ना। तो मुख में कितने दांत होते हैं? तो दांत पूछ रहा है कितने, तो दांत होंगे बत्तीस, ठीक है। लेकिन अगर प्रकार पूछ लेता तो हो जाता चार, कर्तनक, भेदक, चवर्णक और अग्रचवर्णक, ठीक है। दूध के दांतों की कुल संख्या कितनी होती है? बीस, ठीक है। और इतने ही दांत टूटते हैं और दोबारा जन्म लेते हैं। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि कितने दांत दोबारा जन्म लेते हैं, तो याद रखिएगा बीस दांत दोबारा जन्म लेते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला कह रहा है कि दंत विशेषज्ञ किस दर्पण का उपयोग मरीजों के दांत का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करते हैं। ठीक है, तो जब ये बड़ा फोटो आएगा, ठीक है ना, खींच मेरी फोटो वाला जो बड़ा फोटो आएगा, तो बड़ा फोटो आएगा भाई जिसका नाम बड़ा होगा, बोले तो अवतल। अवतल तो खुद लंबा नाम है, अगर उत्तल कह लेता तो भाई छोटा नाम है, तो उत्तल छोटा है तो छोटा प्रतिबिंब बनाएगा, अवतल बड़ा है तो बड़ा प्रतिबिंब बनाएगा। तो बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए कौन से दर्पण का प्रयोग करेंगे भाई मेरे? अवतल दर्पण का। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पुतली की साइज़ को कौन नियंत्रित करता है? तो पुतली के साइज़ को नियंत्रित करेगा परितारिका, और रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है, कैसा बनता है? तो वास्तविक। और याद रखिएगा जो भी प्रतिबिंब वास्तविक बनेगा वो कैसा? उल्टा बनेगा। वास्तविक बोले तो उल्टा और काल्पनिक बोले तो सीधा। ठीक है, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला, किस दृष्टि दोष को अवतल और उत्तल दोनों लेंस के बने द्विफोकसी लेंस द्वारा संशोधित किया जाता है? तो देखिए भाई, निकट दृष्टि दोष को अवतल लेंस से संशोधित किया जाता है, मतलब अवतल लेंस का प्रयोग करके निकट दृष्टि दोष को दूर किया जा सकता है। दूर दृष्टि दोष के लिए उत्तल का प्रयोग किया जा सकता है। ठीक है, याद रखने का तरीका, दो में भी ऊ आ रहा है और यहाँ पर भी ऊ है, तो इससे भी आप याद रख सकते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि ऐसा कौन सा रोग है जिसके संशोधन के लिए उत्तल और अवतल दोनों प्रकार के लेंस को मिक्स करके द्विफोकसी लेंस तैयार करा जाता है, तो वो हो जाएगा ज़रा दृष्टि दोष। क्या हो जाएगा? ज़रा दृष्टि दोष। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, ये तो मैंने पहले ही बता दिया। अगला है, पश्चिम की ओर विक्षेपित प्रक्षेपित कोई धन आवेशित कण किसी चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्तर की ओर विक्षेपित हो जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है? भाई मेरे याद रखिएगा ये क्वेश्चन फिजिक्स का है, ठीक है, और पिछले साल जो फिजिक्स का प्लस टू का एग्ज़ाम हुआ था यानी इंटरमीडिएट का, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक ट्रिक बता रहा हूँ, ये याद रखिएगा। यहाँ पर क्या कर रहा है कि पश्चिम की ओर प्रक्षेपित कोई धन आवेशित कण किसी चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्तर की ओर विक्षेपित होता है तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? जिस ओर विक्षेपित होगी ना उसके विपरीत उसका चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा का पता कैसे चलता है? तो वो पता चलता है मैक्सवेल के रूल से। आपने पढ़ा होगा मैक्सवेल का रूल, ठीक है, मैक्सवेल के रूल से पता चलता है। तो यहाँ पर कह रहा है उत्तर की ओर विक्षेपित होता है तो, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? तो इसके ठीक उल्टा बोले तो उत्तर का उल्टा कौन सा हो जाएगा? दक्षिण हो जाएगा। ठीक है, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला है, तांबे के तार की आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति कर रही है, इस कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होगा? यदि आपने जनित्र पढ़ा होगा, जनरेटर, ठीक है, तो उसमें पढ़ा होगा कि यदि किसी भी आर्मेचर को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, ठीक है, और उसको घुमाया जाता है, तो घुमाने के बाद हर आधे घूर्णन के बाद, ठीक है, आधे घूर्णन के बाद क्या होता है कि कुंडली से जो प्रेरित धारा होती है उसका डायरेक्शन चेंज हो जाता है, ठीक है, फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल के हिसाब से, ठीक है। तो आधे घूर्णन के बाद क्या होता है, दिशा चेंज हो जाती है किसका, विद्युत धारा का। तो आधा घूर्णन किसमें है, बी ऑप्शन में है, तो बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला है, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतरी चुंबकीय क्षेत्र होता है। तो भाई किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर अगर चुंबकीय क्षेत्र पूछेगा तो सभी बिंदुओं पर क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। अगला है, सौर कुकर के लिए कौन से दर्पण उपयुक्त होता है? तो भाई मेरे सौर कुकर के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग होता है, ठीक है, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य किसको संरक्षित करना था? चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन देखिए होता क्या था कि लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए क्या करते हैं, पेड़ पौधे को काटते हैं, ठीक है। तो पेड़ पौधे हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट है भाई मेरे, वो तो आप भी जानते हो, ठीक है। इकोसिस्टम यदि आपने पढ़ा है तो आपको पता होगा कि पेड़ पौधे के वजह से ही हम लोग जीवित, हम लोग को भोजन मिलता है, विभिन्न प्रकार की चीज़ें हमें पेड़ पौधे से प्राप्त होता है। तो पेड़ हमारे लिए एक प्राकृतिक संसाधन है और उन संसाधन को अगर हम निपटा दें तो फिर हमारा जीवन खतरे में पड़ जाएगा, ठीक है। तो चिपको आंदोलन क्या है, वन संरक्षण से संबंधित है। कौन से? वन संरक्षण से संबंधित है। होता हुआ क्या था कि जो पेड़ को लोग काटने के लिए जाते थे तो महिलाएं क्या करती थी, वो पेड़ से चिपक जाती थी, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, चिपको आंदोलन। महिलाएं बोलती थी भाई पहले मेरे को काट फिर पेड़ को काटना, ठीक है। तो लोग भाई व्यक्ति को तो नहीं काट सकते ना, इससे क्या होगा, पेड़ सुरक्षित रहेगा, तो इसी का नाम दे दिया गया चिपको आंदोलन, ठीक है। तो चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? तो वृक्षों के संरक्षण से संबंधित है, यानी वन के संरक्षण से। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भाई आखिरी प्रश्न है, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और वीडियो को सभी जगह शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग इसका लाभ उठा पाएँ, ठीक है। अंतिम प्रश्न है, देखते हैं इसका क्या होगा आंसर। कह रहा है बुझा हुआ चूना का अनुसूत्र क्या होता है। तो भाई पहले तो ये जान लें कि बुझने से पहले जो चूना होता है यानी कि साधारण चूना, उसका अनुसूत्र क्या होता है। तो साधारण चूना का होता है कैल्शियम ऑक्साइड, बोले तो सी ए ओ। अभी बुझेगा कैसे भाई, तो इसमें पानी डाल दीजिए तो बुझ जाएगा। क्या डाल दीजिए, पानी डाल दीजिए तो बुझ जाएगा। जब पानी डालिएगा तो ये हो जाएगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। क्या हो जाएगा, C A O H, C A O H का होल ट्वाइस, ठीक है। नीचे में जब जब दो आ जाता है तो उसको बोलते हैं ट्वाइस, ठीक है। तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
देखिए यहाँ पर मैंने टोटल छः फार्मूला लिखा है, ठीक है, जिसमें से पहला फार्मूला है V is equal to I R, ठीक है। ओम्स लॉ पढ़ा होगा तो V is equal to I R आपने उसमें पढ़ा होगा, ठीक है। यहाँ से आप दो प्रश्न, दो फार्मूला और क्रिएट कर सकते हैं। आई को इधर ही छोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा, I is equal to V upon R हो जाएगा, या आर को छोड़ दीजिए तो R is equal to V upon I हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से फार्मूला क्रिएट कर सकते हैं, या ऐसे भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन आएंगे तो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे।
एक पढ़ा होगा I is equal to Q upon T, ठीक है। दूसरा क्या पढ़ा होगा, P is equal to V I. देखिए यहाँ पर ये जो मैंने फार्मूला लिखा है ये अलग अलग क्वेश्चंस में रिलेट होंगे। या तो आपका अगर मान लेते हैं कि P यहाँ पर क्या दिया गया है, पावर दिया गया है, ठीक है, पावर, विभवांतर और करंट के बीच रिलेशन दिया जाएगा तो आप ये फार्मूला लगाओगे। और अगर मान लीजिए कि पावर, ठीक है, विभवांतर और प्रतिरोध के बीच रिलेशन दिया जाए तो आप ये फार्मूला लगाओगे। और अगर मान लीजिए कि पावर और विद्युत धारा और प्रतिरोध के बीच रिलेशन दिया जाएगा तो आप ये फार्मूला लगाओगे, यानी कि P is equal to I square R, ठीक है। चौथा फार्मूला क्या है, H is equal to I square R T. ये आपका हीटिंग इफेक्ट से रिलेटेड है। यदि हीट पूछ लेता है, एस फोर हो गया हीट, ठीक है, अगर हीट पूछ लेता है और वहाँ पर आपका अगर विद्युत धारा रेसिस्टेंस और टाइम दे दिया गया है तो आप इस फार्मूला का यूज़ करके आसानी से बना सकते हैं। पांचवा फार्मूला है आपका रेसिस्टेंस से रिलेटेड। आपसे कोई भी प्रतिरोध दे देगा, चार पाँच कोई भी प्रतिरोध दे देगा और कहेगा यदि कि श्रेणी क्रम में संयोजित है तब समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा, तो आप ये फार्मूला लगाओगे। और यदि कह लेगा कि समानांतर क्रम में है तो आप कौन सा फार्मूला लगाओगे, ये फार्मूला लगाओगे। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान रखने वाली बात है कि ये है वन अपॉन आर इक्विवेलेंट. आपका जो भी लास्ट में सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा उसको क्या कीजिएगा, आर इक्विवेलेंट के कर दीजिएगा, यानी कि जो आंसर आएगा उसको पलट दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। कह रहा है एक परिपथ में 33 ओम का प्रतिरोध 2 एम्पियर विद्युत धारा होता है, इस प्रतिरोध के समीप वोल्टेज का मान क्या होगा, ठीक है। आपको अगर कोई भी क्वेश्चंस मिलता है तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि क्वेश्चंस में दिया क्या क्या गया है। तो यहाँ पर आपसे दे दिया गया है रेसिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध। प्रतिरोध कितना दे दिया गया है, 33 ओम दे दिया गया है, ठीक। और इसके बाद क्या दे दिया गया है, 2 एम्पियर विद्युत धारा यानी कि आई दे दिया गया है आप आपका कितना, 2 एम्पियर। पूछा क्या जा रहा है, वोल्टेज यानी कि वी पूछा जा रहा है। तो मैंने जो भी फार्मूला बताया उसमें आप देख सकते हैं कि आर, वी और आई में क्या रिलेशन था। तो ओम्स लॉ के हिसाब से आपने क्या पढ़ा था, V is equal to I R. क्या पढ़ा था, V is equal to I R, ठीक है। V आपसे पूछा गया है, आई का वैल्यू आपको दे गया है 2 और आर का वैल्यू दे दिया गया है 33, ठीक है। जब इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, तैंतीस दूना छियासठ, और वोल्ट यानी कि छियासठ वोल्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक लैंप को जब 60 वोल्ट के स्रोत से जोड़ा जाता है तब वह 5 एम्पियर की धारा लेता है, तो लैंप का प्रतिरोध का मान क्या होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या क्या दे दिया गया है, वोल्ट दे दिया गया, मतलब V is equal to कितना है, 60 वोल्ट। उसके बाद 5 एम्पियर की विद्युत धारा यानी कि I is equal to 5 ampere, ठीक है। और पूछा क्या गया है, प्रतिरोध यानी कि R is equal to what, ठीक है। तो आपका वी आई आर में क्या रिलेशन होता है, आपको पता है वी आई आर में रिलेशन होता है V is equal to I R, ठीक है।
दिया गया है V, V कितना है? 60 इज इक्वल टू आई दे दिया गया है 5, पूछ लिया गया है आर, तो 5 से इसको काट दीजिए, कितने टर्म में जाएगा? 12 टर्म में चला जाएगा, है ना, बारह पंचे साठ, यानी कि 12 इज इक्वल टू आर, यानी कि 12 ओम इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि मैंने जो भी चीज़ें बताया आप लोगों को समझ में आया गया होगा। अगला है, अगर सर्किट में 100 सेकंड में 500 कूलम आवेश का प्रवाह होता है तो सर्किट में धारा का मान क्या होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या क्या दे दिया गया है, सर्किट में 100 सेकंड यानी कि टाइम आपका दे दिया गया है, कितना दे दिया गया है? 100 सेकंड। और कूलम, कूलम बोले तो आवेश, यानी कि क्यू कितना दे दिया गया है आपसे? 500। ठीक है, पूछा क्या गया है तो सर्किट में धारा का मान क्या होगा, आई पूछ लिया गया है। ठीक है, मतलब अब आपको देखना है कि आई, क्यू और टी में क्या रिलेशन होता है। हमने जो फॉर्मूला बताया उसमें क्या था, I is equal to Q upon T. ठीक है, तो क्यू का वैल्यू दिया हुआ है 500, ठीक है, और टी का वैल्यू दिया गया है 100। जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपका वैल्यू कितना आ जाएगा, 5 एम्पियर इसका वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, एक चालक में 18 एम्पियर की धारा आधे मिनट के लिए बहती है तो उतने समय में चालक के भीतर प्रवाहित कुल आवेश क्या होगा। अब देखिए इसमें भी क्या क्या दे दिया गया है, 18 एम्पियर, एम्पियर बोले तो current electricity is equal to I, तो आई इज इक्वल टू कितना दे दिया गया, 18 एम्पियर। ठीक है, और क्या दे दिया गया, आधा मिनट यानी कि टाइम दे दिया गया आपका। तो आधा मिनट कहने का मतलब क्या होता है, 30 सेकंड, क्योंकि एक मिनट में होता है आपका 60 सेकंड, तो आधा मिनट मतलब 30 सेकंड। ठीक है, तो 30 सेकंड आपका टाइमिंग दे दिया गया है। देखिए मिनट को आपको सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हम सारा ऐसा यूनिट पुट कर रहे हैं तो टाइम भी हमारा ऐसा यूनिट में होना चाहिए। पूछा क्या गया है, प्रवाहित कुल आवेश, मतलब क्यू पूछ लिया गया है, Q is equal to what. तो अभी हमने क्या कहा, आई इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू अपॉन टी होता है। ठीक है, आई का वैल्यू दे दिया है कितना, 18, क्यू हमें निकालना है तो क्यू अपॉन और टी का वैल्यू कितना दे दिया गया है, 30, है ना, यानी कि 30 सेकेंड, क्यू का वैल्यू इतना दे दिया गया है। अब जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये बराबर के अपॉन, बराबर के बाद है क्यू अपॉन 30, तो 30 इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि 18 into thirty is equal to Q हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 540 क्यू। अठारह तिया चौवन कितना हो जाएगा, अठारह तिया चौवन और एक जीरो है तो 540 कूलम्ब इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, एक विद्युत स्त्री 500 वाट और 100 वोल्ट अंकित है स्त्री पर, ठीक है, तो कह रहा है कि इससे प्रवाहित विद्युत धारा का मान कितना होगा। देखिए इसमें दिया क्या किया गया है, 500 वाट दिया गया है। वाट का किसका ऐसा यूनिट होता है, शक्ति का, यानी कि पावर का। तो P इज इक्वल टू दे दिया गया 500 वाट, ठीक है। V दे दिया गया है कितना, 100, V is equal to हंड्रेड। और पूछा क्या गया है, धारा, I is equal to what. तो आपको ध्यान में रखना है कि पी वी आई में क्या रिलेशन होता है। तो मैंने बताया था तीन फार्मूला एक साथ करके, पी वी आई में क्या रिलेशन होता है, पी इज इक्वल टू होता है V I, P is equal to क्या होता है, वी आई होता है, ठीक है। अब जब आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है, तो पी आपका दे दिया गया है five hundred, five hundred is equal to V का वैल्यू दिया गया है हंड्रेड इंटू आई। जब इसको आप सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, आई का वैल्यू पाँच एम्पियर आ जाएगा आपका आई का वैल्यू। तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, एक विद्युत स्त्री पर ढाई सौ वाट सौ वोल्ट अंकित है तो इसका प्रतिरोध क्या होगा। ठीक है, क्या कह रहा है, दे दिया गया है क्या आपको, पी दे दिया गया है, ठीक है, पी कितना दे दिया गया है, ढाई सौ, ठीक, और विभवांतर क्या दे दिया गया है, V is equal to hundred दे दिया, ठीक है, और आपसे पूछा गया आर, तो पी वी आर में क्या रिलेशन होता है, मैंने अभी आपको बताया था पी वी आर में क्या रिलेशन होता है, तो पी इज इक्वल टू होता है वी स्क्वायर अपॉन आर, ठीक है, यही होता है P is equal to V square upon R. आप इस पर क्या करो, इसको डाल दो, ठीक है, पी का वैल्यू दे दिया गया ढाई सौ, तो आप लिख दो ढाई सौ इज इक्वल टू वी का वैल्यू है हंड्रेड, हंड्रेड स्क्वायर है मतलब कि दो बार गुना होगा एक सौ का, यानी एक सौ गुना एक सौ, ठीक है, और ओपन में आर। अब देखिए जीरो से आप ये एक जीरो काट सकते हैं और पच्चीस से आप इसको चार बार में काट सकते हैं, पच्चीस चौका सौ, बचा कितना आपका दस और चार, तो इसको गुना करेंगे कितना बचा दस और चार, तो यह हो जाएगा दस चौक चालीस ओम, कितना हो जाएगा चालीस ओम, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, विद्युत बल्ब का प्रतिरोध दो सौ ओम है और एक एम्पियर की धारा लेता है तो इसकी शक्ति क्या होगा। ठीक है, दिया क्या क्या गया, आपसे रेसिस्टेंस दे दिया गया, आर दे दिया गया दो सौ ओम, ठीक है, और धारा कितना दे दिया गया एक एम्पियर, यानी कि I is equal to one ampere, ठीक है। पूछा गया है शक्ति, यानी कि P is equal to watt, ठीक है, तो P, I और आर में क्या रिलेशन है, मैंने अभी बताया था आपको क्या रिलेशन है, P is equal to I square R, क्या होता है, P is equal to I square R. अब इस पर आप डाल दीजिए, I का वैल्यू दिया है गया है वन, तो वन का स्क्वायर वन ही होगा, ठीक है, और इंटू आर, आर हो गया टू हंड्रेड। जब इसको सॉल्व करोगे तो आपका कितना आएगा टू हंड्रेड वाट, यानी कि डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, दस ओम एक विद्युत स्त्री पाँच ओम की, पाँच एम्पियर की धारा लेता है तो दस सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा का मान क्या होगा। ठीक है, क्या क्या दे दिया गया, ओम दे दिया गया, यानी कि आर आपका दे दिया गया है दस ओम, ठीक है, पाँच एम्पियर की धारा यानी आई दे दिया गया आपका पाँच एम्पियर और टाइम दे दिया गया दस सेकंड, टाइम क्या दे दिया गया दस सेकंड, और पूछ रहा है ऊष्मा, ऊष्मा बोले तो हीट, तो H is equal to what, ठीक है, तो मैंने एच आई आर और टी के बीच में क्या रिलेशन बताया, मैंने अभी बताया था क्या, एच इज इक्वल टू क्या होता है आई स्क्वायर R T, यही बताया था ना, H square I square R T. अब इस फार्मूले पर डाल दीजिए, आई का वैल्यू दे दिया गया फाइव, ठीक है, यानी फाइव का मतलब क्या हो गया, फाइव इंटू फाइव, ठीक है, और आर का वैल्यू हो गया आपका टेन, आर का वैल्यू टेन और टी का वैल्यू कितना हो गया, टी का वैल्यू भी आपका टेन ही दिया गया है, है ना, दस सेकेंड था तो टेन। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो पाँच पच्चे पच्चीस और इस पर कितना आ जाएगा, सॉरी आई स्क्वायर है ना, तो पाँच पच्चे पच्चीस, ठीक है, और इसका गुना होकर के कितना आ जाएगा, पच्चीस सौ, कितना आ जाएगा, पच्चीस सौ। अब यहाँ कह रहा है कि किलो जूल में ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, तो किलो जूल का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि किलो का मतलब क्या होता है। किलो का मतलब होता है एक हज़ार। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको किलो जूल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यह जो आंसर आया है आपका जूल में आया है, पच्चीस सौ जूल, ठीक है, और किलो जूल में कन्वर्ट करने के लिए आपको एक हज़ार से भाग देना पड़ेगा। तो जब आप इसको एक हज़ार से भाग देंगे, ठीक है, तो आपके सामने क्या वैल्यू आएगा कट करके, ये दो जीरो से ये जीरो दो जीरो ख़त्म हो जाएगा, बच गया आपका टू पॉइंट फाइव किलो जूल इसका करेक्ट आंसर, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अगर तीन ओम, चार ओम, पाँच ओम के तीन प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो इसका समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। ठीक है, श्रेणी क्रम मैंने बताया था, अगर श्रेणी क्रम पूछ ले आर समतुल्य का, आर इक्विवेलेंट का, तो आप क्या करोगे, जितना भी प्रतिरोध दिया गया है सबको जोड़ लोगे, R one plus R two plus, मान लेते हैं इसका आगे और प्रतिरोध रहता है तो सबको ऐड कर लेते हैं सीधा सिंपली, ठीक है, तो तीन प्लस चार प्लस पाँच कितना हो जाएगा, चार तीन सात और पाँच बारह ओम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अगर बारह ओम, पंद्रह ओम और बीस ओम के तीन प्रतिरोध को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो इसका समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो समतुल्य प्रतिरोध का मैंने क्या बताया था, one upon R equivalent is equal to क्या बताया था, one upon R one plus one upon R two, है ना, plus one upon R three करके बताया था, यही बताया था ना। आप इस फार्मूले पर इसको डालो, आर वन का वैल्यू दे दिया गया बारह ओम, आर टू का वैल्यू दे दिया गया पंद्रह और आर थ्री का दे दिया गया बीस ओम, ठीक है। तो आप इसको इस पर डालोगे तो क्या जाएगा, one upon twelve plus one upon fifteen plus one upon twenty. अब जब आप इसका एलसीएम लोगे तो एलसीएम कितना आएगा, सिक्सटी आएगा, ठीक है। बारह पंचे साठ आता है तो फाइव प्लस पंद्रह चौका साठ आता है, फोर प्लस बीस दिया साठ आता है तो थ्री, ठीक है। तो पाँच चार नौ और तीन बारह बट्टे साठ आ गया, कितना आ गया, बारह बट्टे साठ। मैं रफ कर रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, बारह बट्टे साठ आएगा, यानी कि one upon R equivalent is equal to कितना आ गया, बारह बट्टे साठ। जब इसको आप काटोगे तो क्या आएगा, one upon five, one upon five ही आएगा ना, बारह पंचे साठ, वन अपॉन फाइव आएगा। तो मैंने क्या बताया था कि ये वन अपॉन आर इक्विवेलेंट आया है, तो आर इक्विवेलेंट करने के लिए जब इस, इसको पलटोगे तो इसको भी आपको पलटना पड़ेगा, यानी कि पाँच ओम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये 10 क्वेश्चन है। 10 क्वेश्चन में मैंने आप लोगों को बड़े अच्छे तरीके से बताया है। आप इसको अगर फॉलो करते हैं तो आपको एक भी प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में नहीं छूटेगा। जिस भी क्वेश्चन को मैंने बताया है अगर उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से कर पाओगे। ये क्वेश्चन आपके लिए है, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट में बताओगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और यदि वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने जितने भी स्टडी ग्रुप है, फ्रेंड सर्कल है, सभी जगह शेयर कर दीजिएगा और यदि पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा भाई। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।